आई थिंक अभी हम लाइव कनेक्ट हो गए। एक बार मुझे फटाफट से बता दीजिए लाइव कनेक्ट हो गए क्या? स्टार्ट कर। कल जो मैंने पढ़ाया था वो आप लोगों ने अच्छे से रिवाइज़ किया था एक बार? अब पीडीएफ तो मैंने शेयर कर ही दिया था Telegram पे, तो आप लोगों ने रिवाइज़ किया था एकदम अच्छे से, वो मुझे एक बार बता दीजिए फटाफट से। हमने पढ़ा था वो आप लोगों ने रिवाइज़ किया? पीडीएफ निकाल देता हूँ। एक बार मुझे बताइए कल जो हमने पढ़ा था वो रिवाइज़ किया था आप लोगों ने? Good morning everyone. चलो कोई नहीं, स्टार्ट करें आज की class. Good morning everyone. Divya ji कोई टेंशन की बात नहीं, जिस भी बच्चे को लिंक नहीं मिला टेंशन ना ले, आज हंड्रेड परसेंट ही मिलेगा। इसीलिए हम यूट्यूब में एक दो क्लास ले रहे हैं, एक दो सेशन ले रहे हैं, ताकि बहुत सारे बच्चे जिनको लिंक नहीं मिले उनको लिंक मिल जाएंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। तो आज बेसिकली आपको हंड्रेड परसेंट लिंक मिल जाएगा, आप निश्चिंत रहिए। बाकी सब बच्चे को तो आई थिंक मिल गया होगा, रिकॉर्डिंग वाले सारे बच्चों को लिंक मिल गया होगा, सिर्फ जो लाइव वाले बच्चे उनको लिंक नहीं मिला होगा जहाँ तक मुझे पता है, और उनको भी आज मिल जाएगा। Lecture one Sanjay ji already हमारा यूट्यूब में सेशन पड़ा हुआ है, कल हमने लिया था, आज हम लेक्चर टू डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट कर सकते हैं। आई थिंक मेरे ख्याल से आज की क्लास हम शुरू करते हैं। चलो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं और आज हम कंटिन्यू करेंगे। आपको याद दिला दूं पिछले क्लास का बस एक छोटा सा रिवीजन मैं आपको कराऊंगा जो पिछले क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था। पिछले क्लास में आपको याद है मैंने आपको क्या पढ़ाया था? मैंने आपको Advanced Capital Budgeting हमने स्टार्ट किया था, जहां पर मैंने कहा था कि एक प्रोजेक्ट में हम इन्वेस्टमेंट करेंगे और वो प्रोजेक्ट में मान लीजिए हमारा रिक्वायर्ड फिफ्टीन परसेंट है, फाइव लाख रुपीस हम एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और ये हमें एनुअल रेवेन्यू पाँच सालों तक टू लाख फिफ्टी थाउजेंड देगा और एनुअल कॉस्ट हमारा नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ लगेगा। और हमने देखा था कि टैक्स रेट हमारा थर्टी परसेंट है, तो ऐसे सिचुएशन में हमें ये बताना था कि प्रोजेक्ट वायबल है भी या नहीं है। तो हमने क्या किया था, हमने कहा था, मैंने दो ऑल्टरनेटिव सिखाया था, सेकंड ऑल्टरनेटिव भी अभी हम डिस्कस करते हैं। हमने देखा था कि इनिशियली हमारा फाइव लाख रुपीस इन्वेस्टमेंट लग गया, एनुअल रेवेन्यू हमारा two lakh fifty thousand every year है, कॉस्ट हमारा नाइन्टी थाउजेंड रुपीज इनकर हो रहा था, और डेप्रीशिएशन हम क्यों माइनस कर रहे थे, ताकि उसका टैक्स बेनिफिट हमें मिलेगा। डेप्रीशिएशन के जरिए, यानी फाइव लाख रुपीज जो हमने खर्चा किया शुरुआत में, उसका टैक्स बेनिफिट भी तो मिलना चाहिए। तो शुरुआत में जो हमने खर्चा किया उसका टैक्स बेनिफिट हमें किस फॉर्म में मिलेगा, डेप्रीशिएशन के थ्रू मिलेगा, हर साल तोड़ तोड़ के। जैसे फाइव लाख का thirty percent one lakh fifty thousand हमें टैक्स बेनिफिट मिलना चाहिए, बट वो डेप्रीशिएशन के जरिए मिलेगा। तो हम डेप्रीशिएशन को माइनस कर देते थे वन लाख रुपीज ताकि टैक्स बेनिफिट ले सके। तो ये माइनस करने के बाद जो पीबीटी आ रहा था उस पर हमने टैक्स दिया और उसके बाद वापस से हम डेप्रीशिएशन जोड़ दे रहे थे। इसी के साथ हमने कैश फ्लोज निकाला। तो हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट फाइव लाख तो है, ये आपका present value of cash outflow है, और इसी के साथ हमारा कैश इनफ्लो, जो फ्यूचर में हमारा कैश इनफ्लो हो रहा है उसको हम हमारे कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो हमारा फिफ्टीन परसेंट रिक्वायर रेट है उससे हमने पुल किया और हमें पता चल गया एनपीवी पॉजिटिव या नेगेटिव है। हमने देखा एनपीवी नेगेटिव आ रहा है और हमने कह दिया project should not be accepted. मैंने आपको समझाया था कि एनपीवी जीरो भी आएगा अगर तो भी हम प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करेंगे, जीरो भी आएगा तो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करेंगे। एनपीवी जीरो का मतलब ये जितना आपका रिक्वायर रेट है वो अचीव हो रहा है आपका, तो वहां पर भी प्रोजेक्ट एक्सेप्ट होगा। और यहाँ पर हमने देखा था कि फिफ्टीन परसेंट अगर आपका रिक्वायर रेट है तो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट नहीं करोगे, लेकिन किसी का अगर रिक्वायर रेट twelve point nine five four percent यानी थर्टीन परसेंट तक अगर आपका रिक्वायर रेट होता तो आप प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये हमने देखा था। अभी इसी टाइप के क्वेश्चन में मैं क्या करूंगा आपको पता है, इन्फ्लेशन को एड ऑन करूंगा। इन्फ्लेशन कंसेप्ट को अभी हम इसी टॉपिक में क्या करेंगे, एड ऑन करेंगे। इन्फ्लेशन क्या होता है पहले तो मुझे ये बताइए, आप बताइए, आप पार्टिसिपेट करिए, आप बताइए इन्फ्लेशन क्या होता है। हम सबको पता है इन्फ्लेशन के बारे में, इन्फ्लेशन क्या होता है जिसके बारे में मैं डिस्कशन भी करूंगा आपके साथ, एक बार उसके बारे में समझाऊंगा, फिर इन्फ्लेशन का इफेक्ट हम कैसे लगा सकते हैं वो भी मैं आपको समझाऊंगा अच्छी तरीके। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। अभी इन्फ्लेशन का मतलब पहले जान, इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है, जो आज गुड्स या सर्विसेज का प्राइस है वो फ्यूचर में नहीं होगा, फ्यूचर में उसका दाम बढ़ जाएगा। गुड्स सेम रहेगा, गुड्स एंड सर्विसेज सेम रहेगा, बस क्या होता है प्राइस चेंज हो जाता है, प्राइस बदल जाता है। आपको याद होगा पहले के जमाने में एक या दो रुपया में हमें समोसा मिल जाता था। मुझे याद है जब मैं बचपन में था ना, तो बचपन में एक रुपये में समोसा मिल जाता था या दो रुपये में समोसा मिल जाता था। आज की डेट में एक समोसा ट्वेंटी रुपीज का आता है, twenty rupees, fifteen rupees, twenty five rupees का समोसा आता है। मतलब सोचो ना, समोसा तो वही है, समोसा वही है, बट उसकी प्राइस आप देखो चेंज होगी, उसका प्राइस बढ़ गया। तो ये जो इन्फ्लेशन है, सबसे पहले ये समझते हैं कि इन्फ्लेशन का मतलब तो ये है कि जो आज गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस है फ्यूचर में वो नहीं होगा, फ्यूचर में बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है। घटने का मतलब होता है डिफ्लेशन, बढ़ने का मतलब होता है इन्फ्लेशन। यूजुअली हमारी कंट्री जो है और मैक्सिमम कंट्रीज में इन्फ्लेशन ही होता है, क्योंकि डिफ्लेशन उससे भी ज्यादा खराब है, उसके बारे में हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे। इन्फ्लेशन मतलब prices of goods and services का इंक्रीज होना, दैट इज व्हाट इन्फ्लेशन. अब ये क्यों होता है ये भी थोड़ा सा जान लो, ये क्यों होता है। आप सोचो इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हैं। वन ऑफ द फैक्टर है डिमांड एंड सप्लाई। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप मेरी बात सुनिए, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने मोबाइल फोन का मैं मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ।
मैंने टोटल मेरी कैपेसिटी है टोटल मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग करने की, मान लो थाउजेंड यूनिट्स की, थाउजेंड यूनिट्स की मेरे कैपेसिटी है मोबाइल फोन मैन्युफैक्चर करके सप्लाई करने की। अब मेरे मोबाइल फोन जो है ना उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा आ रही है, मैं मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ थाउजेंड यूनिट्स, पर डिमांड है five thousand units, ten thousand units की डिमांड है। तो सोचो सप्लाई है only thousand units, but demand है कितनी, पाँच हज़ार दस हज़ार यूनिट की डिमांड है। ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करूंगा पता है, मैं उसकी प्राइस को बढ़ा दूंगा। मैं बोलूंगा क्योंकि मैं डिमांड को तो मीट नहीं कर पा रहा, तो जैसे जैसे मैं प्राइस को बढ़ाऊंगा क्या पता उसकी डिमांड कम होती जाएगी और कम होके क्या पता पैरेलल हो जाएगी। तो हम जब भी आप देखना मार्केट में डिमांड ज्यादा होता है, सप्लाई कम होता है, वहां पर आप देखना प्राइसेस बढ़ने लगते हैं। जैसे अगर आप मैंगोस वगैरह देखोगे, जब सीजन आता है ना, पूरा पीक सीजन होता है, तो उस वक्त मैंगोस का दाम बहुत सस्ता होता है, मुझे पता है फिफ्टी रुपीज सिक्सटी रुपीज किलो में हम खरीद लेते हैं। बट वही जैसे सीजन जाने लगता है, सीजन जाने का मतलब सप्लाई कम होना और डिमांड ज्यादा होता है उस वक्त, तो उस वक्त वही मैंगो फाइव हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड रुपीज तक भी पहुंच जाता है, उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। यानी एक तो मेजर फैक्टर ये है कि अगर आपका डिमांड ज्यादा है सप्लाई के कंपैरिजन में, तो यूजुअली वो प्रोडक्ट या फिर वो सर्विसेज का दाम बढ़ जाता है, उसका प्राइस बढ़ जाता है। जैसे विराट कोहली को देख लो, विराट कोहली का एडवर्टीजमेंट वगैरह में आप देखो उसकी डिमांड ज्यादा है, वो जितनी सप्लाई नहीं दे पा रहा उससे डिमांड ज्यादा है, तो वो प्राइस भी अच्छा खासा मोटा लेता है। तो ये एक चक्कर है इन्फ्लेशन का। फ्यूचर में किसी भी चीज का प्रोडक्ट वगैरह का अगर डिमांड बढ़ेगा तो वो क्या करेंगे, उसके प्राइस बढ़ा देंगे। तो ऑटोमेटिकली जो प्रोडक्ट आज हमें जिस प्राइस पे मिल रहा है वो फ्यूचर में हमें ज्यादा प्राइस देना पड़ता है, उसका दाम ज्यादा बढ़ जाता है। एक ये रीजन है। दूसरा और रीजन है कॉस्ट। अगर मान लो आपका रॉ मटेरियल वगैरह का कॉस्ट अगर आपका बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिकली प्राइसेस का दाम बढ़ जाएगा। या फिर one of the best example है ऑयल। आप सोचो अगर सरकार मान लीजिए तेल का दाम बढ़ा देगी, जैसे हमारे गुड्स वगैरह क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह में गुड्स वगैरह ट्रांसपोर्ट होता है, है ना, अलग अलग छोटे छोटे शहरों में जाता है, ट्रांसपोर्ट होता है। किसके जरिए ट्रांसपोर्ट होगा? ट्रेन के जरिए होगा, बस के जरिए होगा, एरोप्लेन के जरिए होगा। तो उन सब में क्या लगता है, ऑयल लगता है। तो जो ऑयल्स है, अगर वो पेट्रोल डीजल वगैरह का दाम अगर सरकार बढ़ा देगी, अगर पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिकली ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगा, और अगर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिकली बाकी सारे गुड्स एंड सर्विसेज का भी प्राइस क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो ये भी वन ऑफ द रीजन है कि अगर आपका रॉ मटेरियल वगैरह या फिर ऑयल वगैरह का प्राइसेस वगैरह बढ़ जाता है तो ऐसे सिचुएशन में आपका क्या होता है, प्रोडक्ट्स का भी प्राइस बढ़ जाता है, गुड्स एंड सर्विसेज का भी प्राइस बढ़ जाता है। और इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं इन्फ्लेशन होने का। जैसे मान लीजिए गवर्नमेंट ने कोई रेस्ट्रिक्शंस लगा दिया, कुछ कुछ रेस्ट्रिक्शंस के चलते क्या होता है आपका, जैसे मान लीजिए इंपोर्ट वगैरह पे रेस्ट्रिक्शंस लगा दिया तो उसके चलते बाहर से इंपोर्ट नहीं हो रहा है। अल्टीमेटली जितना आप घर के अंदर इंडिया में मैन्युफैक्चर कर रहे हो उतना ही सप्लाई हो रहा है, तो उसके चलते भी क्या होता है, प्राइसेस बढ़ जाता है। मैंने कुछ कुछ एग्जांपल्स देख के आपको ये तो समझा दिया कि इन्फ्लेशन का मतलब क्या है, यानी बेसिकली अब आपको एग्जाम के लिए क्या ध्यान में रखना है कि सर अगर मान लीजिए फ्यूचर में सेम गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस फ्यूचर में बढ़ जाएगा, दैट इज व्हाट इन्फ्लेशन। अब इन्फ्लेशन का मतलब हमें समझ में आया, तो अब हम क्या करते हैं कि एग्जाम्पल लेते हैं। चलो एग्जाम्पल के तौर पे मान लो मैं एक काम करता हूँ, मैं मोबाइल का एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आज मोबाइल के बारे में बात करते हैं, मोबाइल का करंट प्राइस जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है, या फिर चलो फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है मोबाइल का current price, fifty five thousand rupees current price है मोबाइल का। मान लो इस एज्यूम करो there is no inflation, assume करते हम देयर इज नो इन्फ्लेशन, ठीक है, एज्यूम करते कोई भी प्रकार का इन्फ्लेशन नहीं है और इंटरेस्ट रेट है मान लीजिए, इंटरेस्ट रेट है मान लीजिए टेन परसेंट। अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ जीरो ईयर फर्स्ट ईयर। मुझे एक बात बताओ, ये जीरो ईयर है, ये फर्स्ट ईयर है। फर्स्ट ईयर अगर आज मैं खरीदता हूँ मोबाइल तो मेरा फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज लगेगा। अगर मान लो कोई इन्फ्लेशन नहीं होगा तो फर्स्ट ईयर के बाद खरीदूंगा तो भी मेरा फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज ही लगेगा। अगर कोई भी इन्फ्लेशन नहीं होगा, मैं मोबाइल खरीदना चाहता हूँ, आज मैं मोबाइल खरीदूंगा तो भी फिफ्टी फाइव थाउजेंड लगेगा, फर्स्ट ईयर में मोबाइल खरीदूँ तो भी फिफ्टी फाइव थाउजेंड लगेगा। तो मैंने क्या सोचा पता, मान लो मेरे पास सफिशिएंट पैसा नहीं है, मेरे पास आज कितना पैसा पता है, अमाउंट इन हैंड, आज मेरे पास फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है। अगर मैं इसको बैंक में इन्वेस्ट कर दूं तो एक साल के बाद मुझे कितना मिल जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मेरे पास आज है, एक साल के बाद मुझे कितना मिल जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड मेरा प्रिंसिपल अमाउंट तो मिलेगा, प्लस मान लो बैंक मुझे टेन परसेंट इंटरेस्ट दे देगा, तो मेरे पास कितना आ जाएगा, फिफ्टी फाइव थाउजेंड आ जाएगा। और मैं क्या करूंगा, एक साल के बाद मोबाइल परचेज कर लूंगा, एक साल के बाद मोबाइल परचेज कर लूंगा। तो मैंने क्या सोचा, मैंने सोचा आज तो नहीं खरीदता हूँ क्योंकि आज मेरे पास सफिशिएंट पैसा नहीं है, मैं काम करूंगा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ को आज इन्वेस्ट कर दूंगा एक साल के लिए, और एक साल के बाद फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मैं क्या करूंगा, अपना मोबाइल खरीद लूंगा, बात खत्म, और मुझे टेन परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो मुझे मेरे पास जो आज पैसा है उस पर मुझे कितना परसेंट रिटर्न चाहिए, हमने ये देखा हमें उसमें रिटर्न चाहिए टेन परसेंट का रिटर्न चाहिए, टेन परसेंट का रिटर्न चाहिए और इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट है। तो उस हिसाब से अगर आप लॉजिकली एक और चीज सोचो तो आप ऐसे भी सोच सकते हो, फर्स्ट ईयर में अगर हम मोबाइल खरीदेंगे तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज हमारा कॉस्ट लगेगा।
और उसके लिए आज हमें इन्वेस्ट कितना करना पड़ेगा, टेन परसेंट उसमें से इंटरेस्ट निकाल दो। आज हम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करेंगे, टेन परसेंट इंटरेस्ट में हमारी कमाई हो जाएगी, फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज हमारा मोबाइल मिल जाएगा। तो अब यहाँ पर हमने ये सीखा है कि मोबाइल का प्राइस में कोई चेंज नहीं होगा। मान लो ये हमने एज्यूम किया कि कोई इन्फ्लेशन नहीं है, यहाँ पर भी मोबाइल का प्राइस जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड है और यहाँ पर भी मोबाइल का प्राइस जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड है, ये हमने देखा, ठीक है। अब एक बात बताओ, ये इंटरेस्ट रेट ही हमारा रिक्वायर्ड रेट बन गया, इंटरेस्ट रेट ही हमारा रिक्वायर्ड रेट बन गया। अब आगे अगर हम अनदर एग्जांपल देखें, मान लो फॉर एग्जांपल वापस से मोबाइल प्राइस आज टुडे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आज मोबाइल का प्राइस है, चलो फिफ्टी फाइव ही लेता हूँ, आज मोबाइल का प्राइस फिफ्टी फाइव थाउजेंड है और इस पे इन्फ्लेशन होता है, मान लीजिए इन्फ्लेशन फाइव परसेंट एवरी ईयर आपका इन्फ्लेशन होता है। तो अब बताइए expected mobile price after one year क्या फिफ्टी थाउ-, फिफ्टी फाइव थाउजेंड रहेगा? आफ्टर वन ईयर क्या फिफ्टी फाइव थाउजेंड रहेगा? आप मुझे ये बताइए, अगर मो-, अगर मोबाइल का प्राइस फिफ्टी फाइव थाउजेंड आज है, इन्फ्लेशन हर साल फाइव परसेंट होता है, तो आप बताइए मोबाइल का प्राइस एक साल के बाद फिफ्टी फाइव थाउजेंड होगा? नहीं, मोबाइल का प्राइस बढ़ जाएगा, क्योंकि इन्फ्लेशन क्या करता है, सभी गुड्स एंड सर्विसेज का दाम बढ़ा देता है। तो आज अगर फिफ्टी फाइव थाउजेंड में मोबाइल बिक रहा है तो आपका एक्सपेक्टेड है कि एक साल के बाद मोबाइल का प्राइस क्या होगा, fifty five thousand plus five percent of fifty five thousand, यानी कितना आएगा, अ, fifty five hundred twenty seven hundred fifty आएगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं फिफ्टी सेवन थाउजेंड, फिर चलो fifty five thousand plus five percent कर, fifty five thousand plus five percent, fifty seven seven fifty आएगा। ये एक्सपेक्टेड हमारा मोबाइल का प्राइस। अब अगर मैं सेम चीज़ बोलूँ, मैं जीरोथ ईयर और फर्स्ट ईयर, मेरी बात ध्यान से सुनो, हमने यहाँ पर क्या देखा था कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ अगर हमारे पास इन हैंड है, टेन परसेंट जो इंटरेस्ट रेट है वही हमें रिटर्न चाहिए, हम फिफ्टी फाइव थाउजेंड में मोबाइल खरीद लेंगे। सेम यहाँ पर हम बोलते हैं कि अगर हमारा यहाँ पर अमाउंट इन हैंड जो है सेम हम रखते फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। आप बताइए हमें रिटर्न कितना चाहिएगा, एक साल के बाद। अगर एक साल के बाद मोबाइल का प्राइस फिफ्टी सेवन सेवन फिफ्टी होगा तो क्या हम ऐसे सिचुएशन में इंटरेस्ट रेट जो हमारे टेन परसेंट की रिक्वायर रेट है क्या वही रहेगा आगे जाके? नहीं, इन्फ्लेशन होने से आपका इंटरेस्ट रेट भी बढ़ जाएगा, आपका रिक्वायर रेट भी बढ़ जाएगा, आपको रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा चाहिए आपको, है ना, रिक्वायर रेट यानी इन्फ्लेशन के चक्कर में क्या होता है, बाकी जो बॉन्ड्स वगैरह ये सब रहते हैं उसकी भी रिटर्न्स बढ़ जाती है। इन्फ्लेशन आपको एडजस्ट करके चाहिएगा। तो अब मुझे आप बताइए यहां पर मुझे मेरा आपका एडजस्टेड रेट क्या होगा, इन्फ्लेशन एडजस्टेड, इसे हम क्या कहते हैं पता है, इन्फ्लेशन एडजस्टेड इंटरेस्ट रेट। आप मुझे सिंपल सी बात बताओ, पहले मैंने देखा था कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मेरे पास है, एक साल में टेन परसेंट कमाऊंगा, फिफ्टी फाइव थाउजेंड मेरा हो जाएगा, मैं फिफ्टी फाइव थाउजेंड में मोबाइल खरीद लूंगा। बट अब तो मैं ऐसा कर नहीं सकता, अब तो मैं ऐसा कर नहीं सकता, मुझे ज़्यादा रेट चाहिएगा। क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन भी होगा फाइव परसेंट का, तो मुझे कितना चाहिएगा? मैं बोलूँगा कि पहले जो मेरी रिक्वायरमेंट थी फाइव थाउजेंड कमाने की, अब मेरी रिक्वायरमेंट है मुझे सेवन सेवन फाइव जीरो कमाना पड़ेगा, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड को पहुंचाना है seven seven five seven seven five zero में, तो मुझे सेवन सेवन फाइव जीरो कमाना पड़ेगा। कहाँ से? फिफ्टी थाउजेंड से इंटू हंड्रेड। ये कितना आ रहा है? Seven seven five zero double zero divide by fifty thousand, ग्यारह फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो इससे मैंने क्या सीखा? इससे मैंने ये सीखा इंटरेस्ट रेट अगर विदाउट इन्फ्लेशन टेन परसेंट है, अगर interest rate without inflation ten percent है, इंटरेस्ट रेट मैं और इसको वेरीफाई करके समझाऊंगा, टेंशन ना लो। विद इन्फ्लेशन ऑफ फाइव परसेंट, अगर पाँच परसेंट का इन्फ्लेशन होगा तो कितना होगा? फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट होगा, फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट होगा, ये हमने देखा। तो आप बोलोगे सर एक चीज तो दिमाग में समझ नहीं आया, टेन परसेंट चलो ठीक है इंटरेस्ट रेट था, इन्फ्लेशन पांच परसेंट का हुआ तो टेन प्लस फाइव तो फिफ्टीन परसेंट होना था, बट यहां पर ये क्या हो गया सर, ये तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट हो गया, ये तो हजम ही नहीं हो रहा है, समझ ही नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, क्योंकि टेन परसेंट अगर आपका इंटरेस्ट रेट है, फाइव परसेंट का इन्फ्लेशन है, तो हमें ये समझ में आता है कि फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए। मैं आपकी बात से सहमत हूँ, मैं एग्री करता हूँ। चलो मैं इसको समझाता हूँ आपको। देखो मैं इसको समझाने के लिए लेता हूँ, मान लो जीरो ईयर और ये है फर्स्ट ईयर। अब मुझे बताइए जीरो ईयर में क्या होगा? प्रिंसिपल होगा, मान लीजिए रुपीज हंड्रेड का, हंड्रेड परसेंट रुपीज हंड्रेड का प्रिंसिपल होगा। तो फर्स्ट ईयर में क्या होगा? फर्स्ट ईयर में आपका प्रिंसिपल भी होगा।
रुपीज हंड्रेड का, एग्री। लेकिन फर्स्ट ईयर में प्रिंसिपल के साथ साथ इंटरेस्ट कंपोनेंट भी होगा, मैंने आपको समझाया था। फ्यूचर में इंटरेस्ट कंपोनेंट भी होगा टेन रुपीज़ का, टेन रुपीज़ का इंटरेस्ट कंपोनेंट भी होगा। ये हमें पता है जीरो ईयर में सिर्फ प्रिंसिपल होगा और फर्स्ट ईयर में प्रिंसिपल के साथ साथ इंटरेस्ट भी होगा। अब मुझे बताइए जीरो ईयर में तो इन्फ्लेशन की बात ही नहीं आएगी, क्योंकि आज का जो प्राइस है वही रहेगा। इन्फ्लेशन कब होगा? फ्यूचर में होगा। तो फ्यूचर में आपका जब इन्फ्लेशन होगा, इसका मतलब ही क्या कि परचेसिंग पावर घट जाना। तो इन्फ्लेशन थोड़े ना किसी का नाम, मतलब किसी पार्टिकुलर आइटम में होता है, इन्फ्लेशन तो सभी चीज में होगा। तो आज मेरी बात सुनो आप, आज अगर मेरे पास हंड्रेड रुपीज है, हंड्रेड रुपीज में जो मैं सामान खरीद सकता हूँ, फ्यूचर में उतने में मैं हंड्रेड रुपीज में वो सामान नहीं खरीद पाऊंगा, क्योंकि फ्यूचर में इन्फ्लेशन होगा। तो इन्फ्लेशन बताइए, क्या सिर्फ ये टेन रुपीज इंटरेस्ट में इन्फ्लेशन बढ़ेगा कि हंड्रेड रुपीज में भी इन्फ्लेशन बढ़ेगा? मतलब मेरा कहने का मतलब ही एंटायर हंड्रेड टेन रुपीज में तो इन्फ्लेशन आएगा, एंटायर हंड्रेड टेन रुपीज में इन्फ्लेशन आएगा। यानी कहने का मतलब इन्फ्लेशन इसमें भी बढ़ेगा, इन्फ्लेशन इसमें भी बढ़ेगा। जो सौ रुपए का सामान है, इन्फ्लेशन पांच परसेंट होने के बाद आपका कितने का सामान बन जाएगा? ये जो सौ रुपए का सामान है ये पता है कितना बन जाएगा? हंड्रेड फाइव बन जाएगा। फाइव परसेंट इन्फ्लेशन लगा दो इस, फाइव परसेंट इन्फ्लेशन लगा दिया, हंड्रेड रुपीज में फाइव परसेंट इन्फ्लेशन लगा दिया, हंड्रेड फाइव हो गया। और ये जो टेन रुपीज का सामान है इस पे भी मैंने क्या किया, फाइव परसेंट इन्फ्लेशन लगा दिया, ये कितना बन जाएगा? तो जो टेन रुपीज का इंटरेस्ट जो मुझे मिलेगा, मतलब इन फ्यूचर मुझे जो ये हंड्रेड रुपीज प्रिंसिपल मिलेगा उस पर भी इन्फ्लेशन लग जाएगा, और इन फ्यूचर जो मैं टेन रुपीज का इंटरेस्ट कमाऊंगा इस पे भी इन्फ्लेशन लग जाएगा। यही दोनों चीज अगर जीरो ईयर में होता तो इन्फ्लेशन नहीं होता, बट आगे जाके दोनों में इन्फ्लेशन चढ़ जाएगा और इस पे टेन रुपीज पे फाइव परसेंट इन्फ्लेशन लगाओगे तो ये टेन पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो अब देखिए इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट कितना हुआ मुझे बताइए। आप देखो यहाँ पर इंक्रीज ड्यू टू इन्फ्लेशन कितना हुआ, सौ रुपये हंड्रेड रुपीज बन गया हंड्रेड फाइव, फाइव रुपीज आपका इन्फ्लेशन, प्रिंसिपल में इन्फ्लेशन एडजस्ट हुआ और इंटरेस्ट में भी पॉइंट फाइव का एडजस्टमेंट हुआ, ये बन गया fifteen point five, sorry five point five. तो वही तो मैंने कहा, मैंने ये कहा कि देखिए टेन परसेंट जो इंटरेस्ट था वो आगे जाके फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट बन गया, मतलब फाइव पॉइंट फाइव परसेंट एक्स्ट्रा बढ़ा। कैसे बढ़ा? प्रिंसिपल में फाइव परसेंट बढ़ा और इंटरेस्ट में पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा, दोनों में इन्फ्लेशन लग गया, कुल मिला के फाइव पॉइंट फाइव परसेंट हो गया। आप ऐसे भी समझ सकते हो, आप ये समझो, देखो मैं आपको बता देता हूँ, जीरो ईयर में, जीरो ईयर में आपकी वैल्यू अगर हंड्रेड है तो फर्स्ट ईयर में हमें पता है आपकी वैल्यू क्या होगी, हंड्रेड प्लस टेन परसेंट।
ऑफ हंड्रेड इक्वल हंड्रेड टेन है। तो ये हंड्रेड टेन में हमारा क्या होगा पता है, इस हंड्रेड टेन में हमारा फाइव परसेंट इन्फ्लेशन चढ़ जाएगा, हंड्रेड में नहीं चढ़ेगा, हंड्रेड टेन में फाइव परसेंट इन्फ्लेशन चढ़ जाएगा, और हंड्रेड टेन में फाइव परसेंट इन्फ्लेशन चढ़ जाएगा मतलब हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट फाइव हो जाएगा। यानी आप देख सकते हो हंड्रेड रुपीज़ का जो वैल्यू है वो आगे हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट फाइव हो जाएगा, यानी फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट का इन्फ्लेशन। और या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो, और आप ऐसे लिख दो जीरो ईयर है, फर्स्ट ईयर है, एकदम अच्छे से समझ लो। मान लो मैं वन रुपीज़ लेता हूँ, बताओ वन रुपीज़ अगर कोई वैल्यू है फर्स्ट ईयर में वो क्या बन जाएगा, वन पॉइंट वन जीरो बन जाएगा। तो इस वन पॉइंट वन जीरो में फाइव परसेंट इन्फ्लेशन चढ़ाऊँ, है ना, तो आप कैसे लिखोगे, one point one zero into one point zero five लिखो, यह आ जाएगा देखिए वन पॉइंट वन फाइव फाइव यानी फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट। और या फिर आप लिखो one point one zero plus five percent inflation, यह आ जाएगा one point one five five, that is आपका फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट आपका हो जाएगा एडजस्टेड, इन्फ्लेशन एडजस्टेड इंटरेस्ट। एक रुपया बन जाएगा वन पॉइंट वन फाइव फाइव यानी फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट वन आपका, वन रुपी बन जाएगा वन पॉइंट वन फाइव फाइव। यानी कहने का मतलब साफ है, टेन परसेंट इंटरेस्ट जो चढ़ रहा है वो तो ठीक है, टेन परसेंट तो चाहिए हमें, हमें इन्फ्लेशन भी चाहिए, इन्फ्लेशन इस वन रुपी में भी चढ़ेगा और ये पॉइंट वन जीरो इंटरेस्ट में भी चढ़ेगा, दोनों में इन्फ्लेशन चढ़ेगा और इन्फ्लेशन एडजस्ट करके हम बता देंगे हमारा क्या इंटरेस्ट रेट होगा। अब आप मेरे साथ पार्टिसिपेट करना एग्जाम्पल के थ्रू, अब हम फटाफट से करेंगे। मुझे आप बताइए पॉइंट नंबर वन में मान लीजिए इंटरेस्ट रेट विदाउट इन्फ्लेशन मान लीजिए नाइन परसेंट है, इन्फ्लेशन मान लीजिए फोर पॉइंट फाइव परसेंट है, तो आप मुझे बताओ देयरफॉर इंटरेस्ट रेट, चलो एक बार फोर पॉइंट फाइव नहीं लेता, एक बार मैं फाइव परसेंट ही सिक्स फोर परसेंट लेता हूँ। Therefore interest rate with inflation क्या होगा? सबसे पहले आप ये समझो कि वन रुपी जो है वो आगे एक साल बाद वन पॉइंट जीरो नाइन होगा। सबसे पहले तो अब ये लिखिए वन रुपी जो है वो वन पॉइंट जीरो नाइन होगा और फ्यूचर में इन्फ्लेशन ये प्रिंसिपल वन रुपी में भी बढ़ेगा, ये nine percent point zero nine interest में भी बढ़ेगा। तो इन्फ्लेशन कितना बढ़ेगा, फोर परसेंट इंटू one point zero four लिख दीजिए, या फिर आप लिख सकते हो one point zero nine plus four percent, दोनों आप कर सकते हो। तो कितना आएगा आपका one point zero nine into one point zero four, one point one three three six.
that is thirteen point three six percent निकाल लिया। मैं एक और करवाता हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Interest rate without inflation, interest rate without inflation हम लेते चलो ट्वेल्व परसेंट हम लेते, इन्फ्लेशन हम लेते हैं सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। तो देयरफॉर आप मुझे बताइए, आप पार्टिसिपेट कीजिए और मुझे बताइए अभी यहाँ पर क्या होगा। आप मुझे पार्टिसिपेट करके बताइए कि यहाँ पर आपका क्या होगा, इंटरेस्ट रेट इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन क्या होगा, including inflation adjustment. Inflation adjustment को करके क्या होगा इस बार मैं नहीं बताऊंगा, आप मुझे बताओ। ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट है तो आप सबसे पहले ये समझो सिर्फ ट्वेल्व परसेंट में ये सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट ही चढ़ेगा। वन रुपी का जो प्रिंसिपल कंपोनेंट है उसमें भी इन्फ्लेशन होगा, पॉइंट वन टू का इंटरेस्ट है उसमें भी इन्फ्लेशन होगा, दोनों में इन्फ्लेशन चढ़ेगा। अगर मैं वैल्यू की बात करूं, मैं अगर आज एक रुपया लगाता हूं, इन्वेस्ट करूंगा तो मुझे फ्यूचर में वन पॉइंट वन टू चाहिए, और वो वन पॉइंट वन टू में मुझे क्या चाहिएगा, इन्फ्लेशन चाहिएगा। तो डेट मीन्स व्हाट, यहां पर मैं लिखूंगा वन पॉइंट वन टू। आप तो सबसे पहले ये लिखोगे, मतलब वन रुपी में भी मुझे प्रिंसिपल कंपोनेंट में भी इन्फ्लेशन चाहिए और पॉइंट वन टू है ना जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है उसमें भी मुझे इंटरेस्ट इन्फ्लेशन चाहिए, दोनों में इन्फ्लेशन होगा। तो वन पॉइंट वन टू लिखा मैंने, वन और पॉइंट वन टू दोनों में कितना चाहिएगा, वन पॉइंट जीरो सिक्स फाइव लिख दूं, और या फिर आप चाहो तो वैसे भी लिख सकते हो, और one point one two plus six point five percent कितना आ रहा है, सबने पार्टिसिपेट किया नाइनटीन पॉइंट टू एट परसेंट, जो one point one nine two eight आएगा दैट इज नाइनटीन पॉइंट टू एट परसेंट आएगा। कितना मजा आ रहा है, चलो बहुत मजा आया, हमने इन्फ्लेशन को अच्छे से समझा। और अब हम क्या करेंगे, जब हमने इन्फ्लेशन को अच्छे से समझ लिया है, अब मैं एक एग्जाम्पल कराऊंगा हमारा, ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूं। एक एग्जाम्पल लेते, चलो वही एग्जाम्पल लेते जो पहले किया था। इनिशियल इन्वेस्टमेंट मान लो ऑन प्रोजेक्ट, आपको पता है आईसीए का दो क्वेश्चन गलत किया हुआ आईसीए ने, मतलब लानत है, मुझे ऐसे गुस्सा नहीं आता है आईसीए पे, लानत है कि वो इस लेवल पे भी जाके अभी नए से कैपिटल बजटिंग उन्होंने इंक्लूड किया है और वो स्टार्टिंग के पहले दो क्वेश्चन को ही गलत करके बैठे हुए। क्या बताऊं मैं आपको, पहले स्टार्टिंग के दो क्वेश्चन को गलत करके बैठे हुए। कोई बच्चा सोचो अगर सेल्फ स्टडी करेगा उस पर क्या बीतेगी, वो बच्चा सच में पागल हो जाएगा। इसलिए आजकल जो आईसीए की हरकत है उसके चलते भी टीचर की जरूरत पड़ जाती है, क्योंकि मैं अपने टाइम में सेल्फ स्टडी करता था, मुझे भी काफ़ी प्रॉब्लम होती थी, क्योंकि आईसीए का मटेरियल ही बहुत हद तक सही नहीं है, बहुत सारा कंफ्यूजन ऐसा है कि बच्चा अपना दिमाग सर पीट लेगा, वो अपना अगर वो सेल्फ स्टडी करेगा वो दीवार ढूंढेगा उसमें अपना सर फोड़ लेगा, बोलेगा कि क्या करूँ मैं।
ठीक है, ये हालत है। पहला दो क्वेश्चन सोचो कि Advanced Capital Budgeting का पहला दो इलस्ट्रेशन में अगर आप गड़बड़ी करके बैठोगे तो फिर क्या, मतलब क्या ही कहें फिर हम इसके लिए। इनिशियल, अब ऐसा नहीं, देखो गलती है तो मैं बोलता हूँ, अदरवाइज मुझे कोई शौक नहीं कि आईसीएआई को मैं डिफेम करूँ, ये करूँ। अब वो हरकतें ऐसे ही करते हैं, हमें बोलना पड़ता है, हम क्या करें। गुस्सा आता है ना, आपको भी गुस्सा आएगा जब आपको लगेगा कि इतना टाइम अननेसेसरी वेस्ट कर दिया, हम तो सही थे, आईसीएआई गलत था, पर हम अंदर अंदर फील कर रहे थे कि हम शायद गलत होंगे, आईसीएआई सही होगा, हम शायद गलत होंगे, हम और अलग-अलग एनालिसिस कर रहे हैं, हम और अलग-अलग चीज़ें ढूंढ रहे हैं, पर अल्टीमेटली गलत कौन है, आईसीएआई गलत करके रखा हुआ है और हमारा टाइम बेकार में चला जाता है उस चक्कर में। चलिए, initial investment on the project है 5 लाख, ये जीरो ईयर पे। टैक्स रेट मैं लिख देता हूँ पहले ही, टैक्स रेट है 30%। पाँच साल तक एनुअल रेवेन्यूज होगा two lakh fifty per annum. Annual cost, हर साल कॉस्ट लगेगा पाँच सालों तक 90,000। Cost of capital without inflation, या फिर चलो कॉस्ट ऑफ कैपिटल मैं ले लेता हूँ इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन ले, इन्फ्लेशन को इंक्लूड करके कॉस्ट ऑफ कैपिटल हमारा 15%। और ये एनुअल रेवेन्यूज है ना, ये रियल टर्म्स में है, मैं समझाऊंगा रियल टर्म्स का मतलब और नॉमिनल टर्म्स। ये आपका हो गया, आई थिंक क्वेश्चन पूरा बन गया हमारा। और डेप्रिसिएशन हम पाँच साल है तो पाँच सालों में डेप्रिसिएशन का बेनिफिट हम लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हो क्या रहा है, अगर आपको एग्जाम में देखो यहाँ पर रियल टर्म्स भी लिखा हुआ आ सकता है, नॉमिनल टर्म्स भी लिखा हुआ आ सकता है। रियल टर्म्स का मतलब पता है क्या होता है? रियल टर्म्स का मतलब होता है कि इसमें इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट नहीं है, ये करंट जो आपका रेट्स चल रहा है मार्केट में उसके हिसाब से एनुअल रेवेन्यू, मतलब करंट इकोनॉमी को देखिए, करंट मार्केट को देखिए, तो करंट मार्केट को ध्यान में रखते हुए 2,50,000 हमारा रेवेन्यू अर्न होगा। लेकिन सोचो फ्यूचर में तो इन्फ्लेशन होगा, मान लीजिए इन्फ्लेशन कितना होगा, चलो इन्फ्लेशन ले लेते हैं।
एवरी ईयर, मान लीजिए इन्फ्लेशन एवरी ईयर होगा सिक्स परसेंट, ये मैंने लिखा इन्फ्लेशन हर साल सिक्स परसेंट का होगा। तो आप बताइए फ्यूचर में कि हमारी एनुअल रेवेन्यू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होगी नहीं, फ्यूचर में तो इन्फ्लेशन सिक्स परसेंट से बढ़ेगा, और अगर इन्फ्लेशन सिक्स परसेंट से बढ़ेगा तो उसके हिसाब से आपके प्राइसेस बढ़ेंगे, और प्राइसेस बढ़ेंगे तो रेवेन्यू भी बढ़ेगा, कॉस्ट भी बढ़ेगा। इन्फ्लेशन का मतलब क्या? अगर मैं सिक्स परसेंट इन्फ्लेशन लिख रहा हूं मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि मार्केट में हर कमोडिटीज का प्राइस जो है वो बढ़ेगा सिक्स परसेंट से। तो डेट मीन्स व्हाट, फ्यूचर में आपके सारे के सारे जो हम प्रोडक्ट बेच रहे फिनिश प्रोडक्ट, वो भी सिक्स परसेंट से बढ़ जाएंगे, हम ज़्यादा दाम में बेचेंगे सिक्स परसेंट, और हम जो भी कमोडिटीज रॉ मटेरियल वगैरह खरीदेंगे वो भी सिक्स परसेंट से हमारा बढ़ेगा। और रियल टर्म्स का मतलब ये है कि आज के भाव के हिसाब से, आज के डेट के हिसाब से ये रेवेन्यू है, फ्यूचर में इन्फ्लेशन के चलते ये रेवेन्यू में चेंज आ जाएगा। तो चलो कोई ना, अभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और बहुत ही अच्छे से सॉल्व हो जाएगा। First year, second year, third year, fourth year, fifth year, मजा आएगा एकदम अच्छा। देखो सबसे पहले आप ये लिखो इनिशियल इन्वेस्टमेंट। इनिशियल इन्वेस्टमेंट हम आज ही कर देंगे जीरो ईयर में कितना, फाइव लाख रुपीज। ये तो हमने आज ही पैसे लगा दिए फाइव लाख रुपीज, ठीक है, आज हमने पैसे लगा दिए। तो आज फ्यूचर में पैसे लगेंगे नहीं लगेंगे? फ्यूचर में बस हमें टैक्स सेविंग देगा। आज अगर मैंने five lakh rupees initial investment किया है तो फ्यूचर में मुझे इस पे टैक्स सेविंग बस मिलेगा। पैसे तो आज खर्च हो गए हमारे, फ्यूचर में होंगे नहीं। अब एक बात बताओ, सरकार हमें फ्यूचर में टैक्स सेविंग देगी तोड़ तोड़ के, मान लो पांच सालों में डेप्रिसिएशन के थ्रू टैक्स सेविंग देगी, कितना देगी? फाइव लाख पे टैक्स रेट थर्टी परसेंट है तो थर्टी परसेंट यानी फाइव लाख का thirty percent one lakh fifty thousand ही तो वो टैक्स सेविंग देगी। क्या सरकार आपको फ्यूचर में टैक्स सेविंग ज्यादा देगी ये बोल के कि नहीं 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 इन्फ्लेशन हुआ है ना तो हम आपको है ना ज्यादा टैक्स सेविंग देंगे? देगी सरकार? नहीं, सरकार को मतलब ही नहीं इन्फ्लेशन वगैरह से। सरकार बोले कि देख फाइव लाख रुपीज तेरा खर्चा लगा है तो हर साल वन लाख रुपीज डेप्रिसिएशन करना और उसका डेप्रिसिएशन का थर्टी परसेंट करके तुझे हर साल हम थर्टी थाउजेंड का टैक्स सेविंग देंगे। पांच सालों तक थर्टी थाउजेंड करके वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का टैक्स सेविंग मिलेगा, जो फाइव लाख का अल्टीमेटली थर्टी परसेंट होता है। यानी फाइव लाख का थर्टी परसेंट आपको one lakh fifty thousand tax saving मिलेगा। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि जो डेप्रिसिएशन टैक्स सेविंग आपको मिलेगा उसमें इन्फ्लेशन का कोई भी काम नहीं है। <clears throat> आप खुद बताओ, तो ये बात आईसीए ने भी लिखा हुआ अपने मटेरियल में, बट जब क्वेश्चन सॉल्व करते समय उन्होंने इस पे भी इन्फ्लेशन डाल दिया, जो कि बिल्कुल गलत है, जो कि hundred percent ninety nine नाइन नाइन भी नहीं बोलूंगा, हंड्रेड परसेंट गलत है। आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट ये तो फाइव लाख लग चुका, फ्यूचर में ये पैसा नहीं लगने वाला। तो फ्यूचर में जब पैसा ही नहीं लगेगा तो इन्फ्लेशन की बात ही कहाँ से आएगी। आज हमने पैसे दे दिए, अब बस इसमें फ्यूचर में हमें टैक्स सेविंग मिलेगा। तो डेप्रिसिएशन तो हम उतना ही करेंगे जितना हमारा कॉस्ट लगा है। फाइव लाख रुपीज कॉस्ट लगा, हर साल वन लाख डेप्रिसिएशन करेंगे और वन लाख जो डेप्रिसिएशन करेंगे उस वन लाख पे टैक्स नहीं लगेगा हमारा। वन लाख का थर्टी परसेंट यानी थर्टी थाउजेंड का टैक्स सेविंग होगा और इसमें कोई भी आपका इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट नहीं होगा। ये आपने चलो समझ लिया। अब एक बात बताओ मुझे, अगर मैं एनुअल रेवेन्यू की बात करूं, हर साल जो मेरा एनुअल रेवेन्यू होगा, आप बताइए मुझे, मेरा हर साल एनुअल रेवेन्यू होगा कितना होगा? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा। यानी ये तो रियल टर्म्स में आज के टर्म्स के हिसाब से, फ्यूचर में तो मेरा रेवेन्यू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा ही नहीं। फ्यूचर में मेरा रेवेन्यू होगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पे सिक्स परसेंट बढ़ा दो, one point zero six, six percent बढ़ा दो, मतलब अल्टीमेटली देखा जाए तो मेरा फर्स्ट ईयर में रेवेन्यू जो है वो two lakh sixty five thousand को होगा अगर मैं इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर दूँ तो। सेकेंड ईयर में वापस ही इस पर इन्फ्लेशन डालूंगा मैं, one point zero six, two lakh eighty thousand nine hundred होगा। थर्ड ईयर में इस पर वापस से छः परसेंट बढ़ा दो, two eight zero nine double zero into one point zero six, two nine seven seven five four, ये मेरा रेवेन्यू होगा। फोर्थ ईयर में two nine seven seven five four into one point zero six, ये आएगा three one five six one nine. अच्छे से पार्टिसिपेट करोगे तो आपको आगे क्वेश्चन है इस टाइप के आईसीए के, आपको बिल्कुल भी इजी लगेगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूँ। Three three four double five six, double three four double five. तो देखिए मैंने क्या किया, सब में इन्फ्लेशन डाल दिया। अब ये एनुअल रेवेन्यू हमने किस पे लिखा, नॉमिनल टर्म्स में लिख दिया। नॉमिनल टर्म्स मतलब इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट हो चुका है। चलो ये हो गया। अब हम एनुअल कॉस्ट की भी बात कर लेते हैं। नॉमिनल टर्म्स में चाहिए हमें, क्योंकि नॉमिनल टर्म्स मतलब इन्फ्लेशन एडजस्ट हो चुका है, इन्फ्लेशन एडजस्ट करके चाहिए हमें। तो अब मुझे आप बताइए, यहाँ पर नाइन्टी थाउजेंड तो रियल टर्म्स में आज के हिसाब से, इस पे तो मैं इन्फ्लेशन डालना पड़ेगा, तो नाइन्टी थाउजेंड आपका जीरो ईयर के हिसाब से फ्यूचर में कॉस्ट बढ़ जाएगा हमारा, तो फ्यूचर में ninety five thousand four hundred होगा हमारा।
Ninety five thousand four hundred होगा। फिर इस पे वन पॉइंट जीरो सिक्स लगा देंगे, one zero double one two four होगा, one zero double one two four होगा। फिर इस पे वन पॉइंट जीरो सिक्स का कॉस्ट लगा देंगे, one zero seven one nine one, one zero seven one nine one होगा। फिर इस पे वन पॉइंट जीरो सिक्स लगा देंगे, double one three six two three, double one. एक बार चेक भी करते रहना, ऐसा नहीं कि सिर्फ स्क्रीन पे देख रहे हो, कभी कभी कैलकुलेटर वगैरह मिलता है, साथ साथ करते जाओ, साथ साथ ही होते जाएगा आपका, समझ रहे हो, बाद में दिक्कत नहीं आएगी। Double one three six two three, मजा आएगा। और पार्टिसिपेट करने से क्या होता है पता है, क्लास में मजा आता है। ऐसे ही अब बोंदू की तरह बैठे रहोगे तो मजा नहीं आएगा, पार्टिसिपेट नहीं करोगे तो मजा नहीं आएगा, बोर लगेगा क्लास फिर आप लोगों को। One two zero double four zero, बताओ ये सब कुछ परफेक्ट है। जो भी बंदा मेरे साथ पार्टिसिपेट कर रहा है उसको मजा आएगा देखना, वो क्लास में उसको एंजॉय फील होगा कि मैं जैसे मूवी देख रहा हूँ वैसा लगेगा आपको। चलिए जैसे मूवीज वगैरह देखने जाते हो, एनिमल मूवी अभी देखा तीन घंटे बीस मिनट की मैं मैंने देखा, ठीक है, तो वो इतनी बड़ी मूवी है पर हम एंजॉय करके देख रहे थे तो मजा आया, टाइम का पता ही नहीं चला। वैसे पढ़ाई भी आप एंजॉय करके करोगे ना तो टाइम का पता नहीं चलेगा, छः छः सात सात घंटा वीडियो देख पाओगे आप। तो अब देखो ये हमने कॉस्ट निकाल लिया, अब हम क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन भी माइनस करेंगे। क्यों माइनस करें? ताकि उसमें टैक्स बेनिफिट मिल जाए, बाद में हम एड बैक कर देंगे। तो डेप्रीशिएशन में कोई इन्फ्लेशन नहीं होते, नो इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट, ये ध्यान रखना। ऐसे भी ये बात बोलता है बट उसने क्वेश्चन में गलत कर रखा हुआ है, दो क्वेश्चन में। तो वन लाख का हम डेप्रीशिएशन हमें बेनिफिट मिले। अब इससे हमारा क्या आ जाएगा पता है, profit before tax. Profit before tax हमारा आ जाएगा। मुझे बताओ पार्टिसिपेट करके, ये सब बहानेबाजी है प्रसन्ना जी, सर तीन घंटे के बाद बाद आईज हर्ट होने लगता है, है ना, ये सब बहानेबाजी है। आपको जो पसंदीदा चीज आपको देखने को मिले ना, तीन घंटे क्या तीस घंटे देख लोगे आप, है ना, सब ये सब बहानेबाजी। आप अपने दिमाग में सोचोगे तो आपको सच में आइस में दर्द होगा। आप अभी कोई भी बच्चा ये सोचने लगे कि मुझे आइस में से दर्द होगा, आप देखना पाँच मिनट में दर्द होने लगेगा। तो ये सब एक्सक्यूज मत दो अपने साथ, कुछ बड़ा करना है ना तो एक्सक्यूज नहीं दे सकते। बताओ मुझे पीबीटी कितना आएगा, मुझे बताओ। जो पीबीटी आएगा उसमें हम टैक्स माइनस करेंगे एट द रेट थर्टी परसेंट, फिर हमारा क्या आएगा, पैट आएगा, उस पर हम क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन फिर से एड बैक कर देंगे। डेप्रीशिएशन का बेनिफिट लेने के लिए माइनस किया, डेप्रीशिएशन फिर से एड बैक कर देंगे, हमारा कैश फ्लो आ जाएगा।
बात खत्म। कितना सिंपल है देखो ना, रेवेन्यू में से कॉस्ट माइनस किया, डेप्रिसिएशन माइनस किया, पीबीटी आया, उसमें हमने टैक्स हटा के पेट निकाल दिया, फिर डेप्रिसिएशन को ऐड कर दिया, क्योंकि टैक्स निकालने के लिए हमने वन लाख को माइनस किया, क्योंकि वन लाख में टैक्स देना नहीं पड़ेगा आपको। तो आई थिंक बच्चे ने आंसर देना चालू कर दिया। सिक्सटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पहले वाला है, क्या खूब, बहुत ही अच्छी बात है। जो बच्चे मेरे साथ अभी पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो बच्चे देखना जल्दी सीए बन जाएंगे, बाकी बच्चे समझदार है जो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे वो समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूँ। देखो सेवन नाइन डबल सेवन सिक्स, और जो बच्चे अभी पढ़ेंगे ना उनकी भी चांसेस ज़्यादा है वो सीए बनेंगे। बहुत सारे बच्चे आपको पता अभी नहीं पढ़ेंगे, अभी कितने सारे बच्चे क्लास लेके छोड़ देंगे, हाँ ठीक है क्लास वास ले लिया हमने, सब लेके छोड़ देंगे, पढ़ेंगे नहीं अभी, वो पढ़ेंगे रिजल्ट आने के बाद या एग्जाम से एक दो महीना पहले, और फिर बाद में अगर क्लियर नहीं होगा तो फिर बोलेंगे यार ऐसा हो गया वैसा। आपको पहले से ही पढ़ना पड़ेगा। बताओ nine zero five six three, nine zero five six three, one zero one double nine six, और एक लास्ट वाला भी बता दो मुझे फटाफट से, जल्दी से बता दो मुझे, बता ही दिए एक जने, one one four double one six, ये आ गया। इसमें टैक्स हम माइनस कर लेना, अब जो भी है अभी हम नहीं करेंगे, सीधा सेवेंटी परसेंट निकालो, सिक्सटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का सेवेंटी परसेंट सीधा निकालो। मैं ला, नीचे का बता, लास्ट का करता हूँ, आप पहले का बता दो। Double one four double one six into point seven, thirty percent tax देने के बाद ये बचेगा seven nine double eight one, one zero one double nine six into point seven, seven one three nine seven निकाल लिया। मुझे बता दे जाओ आप लोग, ठीक है। पहले का nine zero five six three into point seven, six double three nine four, seven nine double seven six into point seven, double five eight four three, sixty nine thousand six hundred into point seven, four eight seven two zero क्या, यस परफेक्ट। अब हम कुछ नहीं करेंगे, डेप्रिसिएशन फिर से ऐड कर देंगे, वन लाख का डेप्रिसिएशन ऐड कर देंगे यहाँ पर। ये ऐड करने के बाद आ गया हमारा कैश फ्लो, कितना आसान था, one four eight seven two zero, one five five eight four three.
One six three three nine four, one seven one three nine seven, one seven nine double eight one. और इधर का आपका जीरो ईयर में तो फाइव लाख रुपीज़ हमारा लग ही रहा है। तो हमें ये पता चल चुका है कि फाइव लाख रुपीज़ हमारा जीरो ईयर में लग रहा है और हर साल का हमारा कैश फ्लोज क्या आएगा वो हमें पता चल चुका है। अब इनको हम क्या करेंगे, इनको हम प्रेजेंट वैल्यू में खींचेंगे। कौन से रेट से, डिस्काउंट रेट कौन सा लेंगे, फिफ्टीन परसेंट लेंगे। देखो मैंने लिखा हुआ इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन है ये। अगर ये इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन नहीं होता, मान लो एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन होता तो हम क्या करते हैं, मान लो फिफ्टीन परसेंट एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन होता तो one point one five, one रुपये में फिफ्टीन परसेंट वन पॉइंट वन फाइव में हम चढ़ाते हैं वन पॉइंट जीरो सिक्स, तब हम लेते हैं one point one five into one point zero six, one point two one nine यानी ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन परसेंट, तब हमारा ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन परसेंट होता, बट ये इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन है तो हम इसे खींचेंगे किससे, फिफ्टीन परसेंट से ही खींचेंगे। समझ में आया? तो ये बहुत मायने रखता है, ये इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन है कि एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन है। आपको inflation adjusted cost of capital चाहिएगा यहाँ पर, तो इनको हम प्रेजेंट वैल्यू में खींच लेंगे। अब आप सिंपल सी बात है, present value of all cash inflows कितना आएगा, ये ये आएगा आपका फिफ्टीन परसेंट के। कैलकुलेटर में कर लें, चलो कैलकुलेटर में कर लेते हो, वो आप भी करना मेरे साथ, ऐसा नहीं मैं बोला और कर लिया, आप प्रैक्टिस करोगे तभी तो एग्जाम में कर पाओगे। करो मेरी मतलब अपने आप करो। One four eight seven two zero divided one point one five equal M plus पे छोड़ दिया। One four eight seven two zero divided one point one five के एक ही बार इक्वल दबाना है क्योंकि फर्स्ट ईयर में इक्वल दबा दबा के एम प्लस में छोड़ दिया, वो एम प्लस में पड़ा हुआ है। अब अपने आप लास्ट में एमआरसी करके प्लस कर देंगे सारा। फिर one double five eight four three, ठीक है, डिवाइडेड वन पॉइंट वन फाइव, इस बार दो बार इक्वल दबाऊंगा क्योंकि सेकंड ईयर से जीरो ईयर में आना है, इक्वल इक्वल एम प्लस कर दूंगा। फिर one six double three nine four divided one point one five, तीन बार इक्वल दबाऊंगा फिर एम प्लस करूंगा, एक दो तीन एम प्लस कर दिया क्योंकि थर्ड ईयर से जीरो ईयर में लाना है। One seven one three nine seven into one point one five, चार बार इक्वल दबाऊंगा, इक्वल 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 इक्वल, चार बार इक्वल दबाऊंगा, कुछ गलत हुआ है, कैलकुलेटर रुक गया, बोलता है कि मैं और आगे नहीं बढ़ूंगा। One four eight seven two zero divided one point one five equal M plus, one double five eight four three divided one point one five equal equal M plus, one six double three nine four divided one point one five equal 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 M plus, one seven one three nine seven divided one point one five, चार बार इक्वल दबाऊंगा, एक दो तीन चार एम प्लस, फिर one seven nine double eight one divided one point one five, एक दो तीन चार पाँच बार इक्वल दबाऊंगा, M plus M R C कर दिया। यार five four two zero two five आ रहा है। यस, आप निकाल के बैठ गए, आशीष जी, प्रसन्ना जी, शुभम जी, तो है ना, आप सभी निकाल के बैठ गए, कितनी खुशी की बात है। देखो कितना अच्छा लगता है। Five four two zero two five हमारा आ रहा है, five four two zero two five आ रहा है। और present value of all cash outflows कितना, ये तो हमें पता ही है फाइव लाख है। एनपीवी कितना आया, देयरफॉर एनपीवी कितना आया, फोर टू जीरो टू फाइव आया। Since NPV is positive, therefore project is viable and should be accepted, ये हम बोल देंगे। तो आप मुझे बताइए इन्फ्लेशन एकदम अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया, मुझे बता दो। इन्फ्लेशन अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया, आप मुझे बता दो यहाँ पर। अब कोई मुझे ये बता सकता है cost of capital excluding inflation क्या होगा? ये देखो फिफ्टीन परसेंट तो इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन है, तो एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के बिना कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होगा? मैं पता है क्या करूंगा, मैं बोलूंगा वन पॉइंट वन फाइव ये एक्सक्लूडिंग इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन है, सब मिला के इसमें से सिक्स परसेंट निकाल दूंगा, डिवाइडेड वन पॉइंट जीरो सिक्स, मतलब eight point four nine, eight point five percent आप अप्रॉक्स पकड़ के चलिए एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन एट पॉइंट फाइव परसेंट। तो आप क्या करोगे, one point zero eight five into one point zero six, आप देख लो फिफ्टीन परसेंट, यानी अप्रोक्सीमेटली एट पॉइंट फाइव परसेंट हमारा एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल, उससे आप आराम से निकाल लोगे। बताइए क्या ये एकदम अच्छे से समझ में आया? बोलो अभी तक कैपिटल बजटिंग टफ लग रहा है क्या? मैं वादा करता हूं कहीं कुछ भी टफ नहीं है, बहुत ही इजी चैप्टर है कैपिटल बजटिंग। तो क्या सारे के सारे चैप्टर ही इजी है, कुछ भी टफ है ही नहीं यहाँ पर, कुछ है ही नहीं टफ। क्या मैं बोलूँ टफ है बोल, कुछ है ही नहीं टफ। आप बताओ अभी क्या सब कुछ आसान लग रहा है, एकदम पानी लग रहा है? अगर आसान लग रहा है तो हम आईसीएआई का क्वेश्चन देखें। देखो आईसीएआई का एक क्वेश्चन है, मैं एक क्वेश्चन करूंगा और एक क्वेश्चन आप लोगों से करवाऊंगा। यहां पर देखो इलस्ट्रेशन टू मैं आपको बोल रहा हूं कि आईसीएआई का सॉल्यूशन गलत है और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं आगे जाके आईसीएआई इस सॉल्यूशन को ठीक करेगा, कि वो गलत है तो उसे ठीक करना ही पड़ेगा, वो ठीक करेगा। कुछ कुछ जगह ऐसा है जहां पर मैं आपको बोलूंगा कि आप आईसीएआई के हिसाब से ही जाओ, आईसीएआई का गलत आंसर ही आपको लिख के आना, क्योंकि हम आईसीएआई के एग्जाम देखेंगे। बट कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन है जहां पर जब साफ आईसीएआई को भी दिख रहा है कि आईसीएआई ने गलती से गलती कर दी, वो आगे सजेस्टेड आंसर को बदल देते। सच बता रहा हूँ, वो इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछेंगे तो वो सजेस्टेड आंसर को क्या करेंगे, बदल देंगे।
तो मेरा ये मानना है कि आपको करेक्ट आंसर ही लिख के आना चाहिए, बट मैं क्या करूंगा, दोनों चीज आपको बताऊंगा। मैं आपको ऐसा नहीं कि मैं अपने उप-, मेरा जो सोच है वो आप पे थोप दूं, मैं आपको सही आंसर भी बताऊंगा और आईसीए ने क्या गलत किया वो भी बताऊंगा। अगर आप मान लो मेरी बात सुनना नहीं चाहते, आप बोलना चाहोगे कि नहीं सर हम तो जब तक आईसीए ठीक नहीं करेगा हम आईसीए के हिसाब से लिख-, लिखना चाहते हैं, तो भी चलो ठीक है, आपका कॉल है। बट मैं जो बहुत सारे और भी क्वेश्चन होंगे जहां पर मैं आपको बोलूंगा आप आईसीए के हिसाब से करो, अपना दिमाग नहीं लगाना, हम सही आंसर नहीं करेंगे, आईसीए के हिसाब से करेंगे। बट कुछ कुछ जगह ऐसा है जहां पर मैं बोलूंगा कि आप करेक्ट आंसर करो। ये वन ऑफ द क्वेश्चन है जहां पर मेरे सजेशन है कि आप करेक्ट आंसर करो, आईसीए वाला आंसर ना करो, क्योंकि मुझे पक्का यकीन है आगे जाके वो अपना सजेस्टेड में बदल देगा, वो आंस-, जब भी क्वेश्चन पूछेगा वो आंसर को ठीक कर देगा, ये मुझे यकीन है। बाकी आपका कॉल है। चलिए इलस्ट्रेशन 2 अभी हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सपना जी कह रहे इन्फ्लेशन मत लो एंड नीचे नोट्स लिख दो रीजन, ऐसा थोड़ी ना चलता है। आप बोलना चाहते हाँ, नहीं, हाँ चलो, हाँ वो इन्फ्लेशन, अ, डेप्रिसिएशन में इंक्लूड नहीं करके आप नोट्स लिख सकते हो। सर एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन कंसेप्ट फिर से रिपीट करेंगे तो अच्छा होता। क्या से 15%? देखो मेरा ये कहना है, चलो कोई बात नहीं, मैं एक बच्चे की क्वेरी है तो मैं ले लेता हूँ, बहुत सिंपल सी बात है। मान लो for example interest rate without inflation 8.5% होता, बिना इन्फ्लेशन के इंटरेस्ट रेट 8.5% होता, और अगर मान लो इन्फ्लेशन जो है वो 6% होता, तो बताइए therefore interest rate with inflation कितना होता? एक बच्चे का डाउट है, फटाफट ले लेता हूँ। 1.085 पे इन्फ्लेशन चढ़ेगा क्योंकि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों पे चढ़ेगा। 1.085 प्लस 6% लिखो या फिर 1.085 इंटू 1.06 लिखो। आप ये देख लो, ये वाला आएगा हमारा कितना, 1.085 इंटू 1.06, ये आ रहा 15%। मैं इसी का ठीक उल्टा अब करना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि मान लो इंटरेस्ट रेट विद इन्फ्लेशन होता, जैसे हमने लिखा इंटरेस्ट रेट विद इन्फ्लेशन 15% है, जिसके अंदर इन्फ्लेशन घुसा हुआ है, छिपा हुआ है, जिसके अंदर इन्फ्लेशन 6%, तो मुझे इंटरेस्ट रेट विदाउट इन्फ्लेशन चाहिए, मुझे प्लेन इंटरेस्ट रेट चाहिए जिसमें इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट नहीं हुआ है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर, मैं बोलूंगा जो 1.15 है इसमें तो इन्फ्लेशन है, निकालना है, तो जब चढ़ाएंगे इन्फ्लेशन तो मल्टीप्लाई करेंगे, जब निकालेंगे तो डिवाइड करेंगे, तो मुझे तो निकालना है तो मैं डिवाइड करूंगा, तो डिवाइड कर दिया तो मेरा 8.5% आ गया। वही तो चीज थी। किसने पूछा था ये सवाल? ये सवाल पूछा था उद्धव भट्टाचार्य जी ने। आई थिंक उद्धव जी अब आपका क्लियर हो गया। 15% से 8.09 कैसे आ रहा है, आप क्या कर रहे हो, मैं तो समझ नहीं पा रहा आप क्या कर रहे हो।
अच्छा आप माइनस सिक्स परसेंट कर रहे हो, ऐसे नहीं कर सकते आप। 1.15 से आप माइनस सिक्स परसेंट ऐसे मत करो, आपने वही किया इसलिए आपका 8.1 परसेंट आया। आप डिवाइड करोगे यहाँ पर, दोनों में फर्क आ जाता है। आपको इन्फ्लेशन निकालना है, क्यों ऐसा नहीं कर सकते? क्योंकि जो इन्फ्लेशन चढ़ा था वो 15% में नहीं चढ़ा था आपका, 8.5% जो ओरिजिनल था ना उस पर इन्फ्लेशन चढ़ा था। तो कोई बच्चा अगर ये कहना चाहता है, वो बोलेगा सर मैं ऐसे ही तो कर रहा हूँ, 1.15 में से मैं क्या कर रहा हूँ पता, 6% माइनस कर रहा हूँ, तो मेरा 8.1% आ रहा है, सर आपने कैसे 8.5% निकाल दिया? ये उद्धव जी का कहना है। आप मुझे एक बात बताओ, जब आपने इन्फ्लेशन चढ़ाया था तो 15% को बेस में रख के इन्फ्लेशन चढ़ाया था कि 8.5 में आपने इन्फ्लेशन चढ़ाया था? आपने 8.5 का 6% इन्फ्लेशन चढ़ाया था। तो जब आप निकालोगे भी तो 15% का 6% कैसे निकाल सकते हो, 1.15 से कैसे निकाल सकते हो? आप 1.15 से माइनस करोगे, लेकिन कौन सा, इसमें आपने इन्फ्लेशन चढ़ाया था वो वाला 6% किसका, 1.085 का, 1.085 का 6% कितना, 0.0651, ये माइनस करना होगा 1.15 से, समझ में आया? तब आपका 8.49 या फिर 8.5 आएगा। यानी आप उद्धव जी मुझे बता दो, अभी क्लियर हुआ ना आपका कि आप माइनस नहीं कर सकते, 1.15 माइनस सिक्स परसेंट नहीं कर सकते। अगर ऐसा कर दिया तो आपने 15% में से 6% निकाला, वो सही नहीं है। आपने 8.5% में 6% चढ़ाया था तो 8.5 का ही 6% आपका माइनस होगा, यानी 1.085 का 6% माइनस होगा। आप देख लीजिए 1.085 का 6% जो है वो आपका अल्टीमेटली माइनस होगा, 0.0651, 1.15 से माइनस माइनस कर तो 1.0849 है, 8.5% आ जाएगा। आई थिंक अब ये एकदम अच्छे से क्लियर हो गया। अगर क्लियर हो गया तो हम आगे बढ़े, बोलो इलस्ट्रेशन 2 में आए, सबका क्लियर एकदम अच्छे से, बताओ मजा आ रहा है ना एकदम? बोलो इतना खोल के पढ़ रहे हैं, इतना उम्मीद किया था इस तरीके से इतना क्लियरली पढ़ेंगे? सच सच बताना मुझे, ये उम्मीद किया था आपने कि इतना क्लियरली हम पढ़ेंगे इतने अच्छी तरीके से? मतलब जो पढ़ा रहा हूँ मजा आ रहा है, सबको समझ में आ रहा है, कोई भी रट्टाफिकेशन की जरूरत हो रही है हर बातों पे मैं कोई भी चीज थोपूँगा नहीं कि हाँ मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो, उसके पीछे का कारण भी बताऊँगा आप लोगों में ताकि आपका दिमाग खुल जाए एकदम। सर डिवाइड करने पर ही तो आ रहा है, यस नाजिश जी डिवाइड करने पर आ रहा है, पर कोई बच्चे माइनस कर रहे हैं तो माइनस करने पर नहीं आएगा, क्योंकि उसके पीछे जो मैंने कंसेप्ट अभी बता रहा था वही बात मैं बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। मस्त, चलो सबको कहना है कि मस्त सर समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो मैं चाहता हूं कि ये वाला इलस्ट्रेशन 2 मैं तो कराऊंगा ही, आप मेरे साथ पार्टिसिपेट करके आप पहले से ही आंसर बताने लग जाओ, तब आपको लगेगा सर अब तो ऐसे का क्वेश्चन हो रहा है, अब तो मजा आ रहा है। चलो देखो इलस्ट्रेशन 2 में क्या लिखा हुआ है, एक्स वाई जेड लिमिटेड को रिक्वायरमेंट है 8 लाख रुपए फॉर एन यूनिट, यानी ये इनिशियली कोई मशीन वगैरह खरीदेगा उसके लिए इसका इनिशियल इन्वेस्टमेंट जीरो ईयर में 8 लाख रुपए है। प्रोजेक्ट की यूजफुल लाइफ कितनी है, 4 इयर्स है, सेल्वेज वैल्यू नील है। तो इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि 8 लाख रुपीस जो आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, 4 इयर्स की लाइफ है, सेल्वेज वैल्यू नील है, तो हर साल 2 लाख रुपीस डेप्रिसिएशन होगा जिसका टैक्स बेनिफिट आपको मिलेगा। डेप्रिसिएशन 2 लाख रुपीस देखो लिखा हुआ भी है।
Expected revenue and cost excluding depreciation, बोला डेप्रिसिएशन को छोड़ के हमारा रेवेन्यू और कॉस्ट है। इग्नोरिंग इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को इग्नोर करते हुए इन्फ्लेशन इसमें डाला हुआ नहीं है, आपका रेवेन्यू बता दिया हर साल का, ये आपका इसमें क्या इन्फ्लेशन है? नहीं है इसमें, इसमें इन्फ्लेशन को एडजस्ट नहीं किया गया। समझ में आया? इसमें इन्फ्लेशन को एडजस्ट नहीं किया गया, कॉस्ट में भी इन्फ्लेशन को एडजस्ट नहीं किया गया, ये आप समझ लो, यहाँ पर भी इन्फ्लेशन को एडजस्ट नहीं किया गया। आगे देखते हैं यहाँ पर टैक्स रेट आपका सिक्सटी परसेंट है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल टेन परसेंट है इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन, यानी टेन परसेंट में हमें क्या कोई एडजस्टमेंट करना है? नहीं करना है, क्योंकि इस पे इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट ऑलरेडी किया हुआ है। बता दिया, पूछा कि एनपीवी बताओ प्रोजेक्ट का अगर इन्फ्लेशन रेट रेवेन्यू और कॉस्ट का अलग अलग है। देखो ईयर वन में रेवेन्यू में इन्फ्लेशन टेन परसेंट, कॉस्ट में अलग अलग दिया हुआ, ठीक है, अलग अलग दिया हुआ है तो अलग अलग लेंगे, हर साल का अलग अलग दिया हुआ है हमारा। तो एक बात बताओ, हम यहाँ पर एक बार ठीक करते हैं, पहले हम रेवेन्यू की बात करते हैं। फर्स्ट ईयर का रेवेन्यू सिक्स लाख है, टेन परसेंट इन्फ्लेशन बताया ईयर वन में, ईयर वन में टेन परसेंट इन्फ्लेशन बताया, तो आप सिक्स लाख को कितना पकड़ेंगे? Six lakh plus ten percent inflation adjust करेंगे तो ये सिक्स लाख सिक्सटी। मुझे बताओ, अब मैं आप लोगों के मुंह से जानना चाहता हूं, आप मुझे बताइए सेवन लाख पे कितना लिखूं मैं? सेकेंड ईयर पे इन्फ्लेशन कितना है? नाइन परसेंट है। सेकेंड ईयर पे इन्फ्लेशन कितना है? नाइन परसेंट है। आप बताओ मुझे, तो ये यहाँ पर आप मुझे बताइए ये कितना लिखूं मैं, सेवन लाख की जगह कितना लिखूं बताओ, सेवन लाख की जगह मैं कितना लिखूं आप मुझे बताइए। सेवन लाख रुपीस जो है ये एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन है, इसमें इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट नहीं हुआ है। सेकेंड ईयर में आपका नाइन परसेंट इन्फ्लेशन है रेवेन्यू पे, तो मुझे बताइए सेवन लाख पे मैं कितना लिखूं, सेवन लाख की जगह मैं कितना लिखूं? बच्चे का कहना है seven lakh nineteen thousand four hundred, seven lakh sixty three thousand और सेवन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड आया। गधे हो आप लोग यार, गधे हो, लेकिन मान गया मैं, मान गया मैं, गधे हो आप लोग, एकदम गधे हो। बताओ क्या कर रहे हो आप, सेवन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड आएगा, गधे के जैसे बता रहे हो एकदम। प्रसन्ना जी आई थिंक समझदार हो गए हैं, है ना, बाकी लोग गधे यार, गधे जैसे बात कर रहे हो आप लोग, है ना। और आप लोग हरकतें करोगे मैं आप लोगों को गधा बोलूंगा, ठीक है, चाहे अच्छा पाओ या बुरा पाओ। कैसे होगा आप बताओ? ये तो सेवन लाख पे इन्फ्लेशन है ही नहीं, ये सेकंड ईयर का वैल्यू, सेकंड ईयर का वैल्यू हमें निकालना है। जीरो ईयर को ध्यान में रखते हुए ये आपको रेवेन्यू दिया हुआ है, इस पे पहले टेन परसेंट फर्स्ट ईयर का इन्फ्लेशन चढ़ेगा, नाइन परसेंट सेकंड ईयर का इन्फ्लेशन चढ़ेगा। सिर्फ नाइन परसेंट क्यों लगा रहे हो मैं समझ नहीं पा रहा आप लोगों को। पहले टेन परसेंट लगाओ फर्स्ट ईयर का इन्फ्लेशन, सेकंड ईयर का फिर नाइन परसेंट इन्फ्लेशन लगाओगे तब आएगा ना। तो यानी कहने का मतलब आएगा ये seven lakh into one point one zero into one point zero nine. आप मुझे खुद बताओ क्या मैं वाजिब बात कर रहा हूँ? बेवकूफ़ हो जैसी बात क्यों कर रहे हो? Seven lakh nineteen thousand four hundred कहाँ से आ गया मेरे भाई? क्या कर रहे हो यार?
अलग ही दुनिया की खिलाड़ी हो आप लोग तो। सेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड कहाँ से? दिव्या जी आप कौन सी दुनिया से आए हो? आप हमारी धरती पे ही रहते हो कि कहीं और रहते हो? तिनसी जी आप भी बताओ कहाँ से आए हो? दूसरे ग्रह से आए हो क्या आप? अजीब अजीब बात करते हो, क्या पढ़ रहे हो? तिनसी जी, दिव्या जी सच में डिसअपॉइंट किया। एच एच ये seven lakh ninety thousand four hundred आया कैसे? पहले तो मुझे ये समझाओ आप लोग, आया कैसे ये? मैं ये समझ नहीं पा रहा कैसे आया ये। जो बच्चे seven one nine four hundred बता रहे हो बता कैसे रहे, मतलब मेरे तो समझ से परे एकदम। एट थर्टी नाइन थ्री हंड्रेड आएगा ये, कितना आएगा? Eight thirty nine three hundred आएगा हमारा। डन, एकदम अच्छे से समझ में आया। नेक्स्ट आपका थर्ड ईयर में आप गलती मत करना, गलती की गुंजाइश मत करना, ठीक है। चलो दिव्या जी ठीक है, अब हम हमारी धरती पे वापस से आ जाइए, ठीक है, इधर उधर नहीं जाना, हमारी धरती बहुत अच्छी है, हम यहीं रहेंगे। बताओ एट लाख क्या होगा, इस पे क्या लगाते एट परसेंट, बात खत्म करें? बेवकूफ़ जैसी बात मत करना, पहले टेन परसेंट लगाओगे, फिर नाइन परसेंट, फिर एट परसेंट। तो एट लाख पे आपका होगा one point one zero, one point zero nine, one point zero eight, है ना। तीन साल का हम इन्फ्लेशन एडजस्ट करेंगे, ये आएगा one zero three five nine three six बता रहे हैं, one zero three five nine three six, one zero three five nine three six, one zero three five nine three six आया हमारा। नेक्स्ट वाला भी बता दो, ये एट लाख जो है। अब देखो इसमें पता है एक बेनिफिट क्या है, मैं अगर समझदार बच्चा हूँगा ना, मैं बोलूँगा देखो सेम एट लाख एट लाख है, तीन साल का इन्फ्लेशन लगाऊंगा तो ये आने वाला है, इसमें सीधा सेवन परसेंट लगा दो, one zero three five nine three six जो है ना मेरा, इस पे सीधा, क्योंकि वैल्यू तो सेम है। जो समझदार बच्चे होते हैं ना वो डायरेक्ट कर लेंगे, one double one zero eight four five one, yes चलो फोर फाइव टू लिख, समझ में आया ना समझदारी की बात, बोलो समझ में आया ना। अब हम नेक्स्ट कॉस्ट वाला भी आप मुझे बताना, चलो कोई ना, अभी हम क्या करते हैं, हम टेबल बनाते हैं अपना, जो टेबल जैसे बनाते हैं ना, इलस्ट्रेशन टू, आप स्क्रीन पे देखते रहो अभी, जिसके पास अभी क्वेश्चन बैंक नहीं भी हाथ में, कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
देखो सबसे पहले मैं लिखूंगा, जैसे मेरी हैबिट है इनिशियल इन्वेस्टमेंट लिखने की, वो मैं लिखूंगा। एट लाख रुपीस हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट लग रहा है। Annual revenue, annual cost, annual revenue हमने क्या अभी जस्ट निकाले थे? यस, हमने जस्ट निकाला था। कितना कितना? Six lakh sixty thousand eight thirty nine three hundred, eight thirty nine three hundred. इसके अलावा one zero three five nine three six है ना। अब स्क्रीन पे देखो अभी प्रवीण जी, ठीक है, स्क्रीन पे देखो, मजा आएगा। Double one zero eight four five two. मेरे साथ साथ आप भी प्रैक्टिस करो भी, मतलब पार्टिसिपेट करो, तब अच्छा लगेगा आपको। एनुअल कॉस्ट अब मुझे बता दो फटाफट से, एनुअल कॉस्ट क्या होगा आप बताओ मुझे। एनुअल कॉस्ट थ्री लाख पे टेन परसेंट एक बार ही चढ़ेगा, ये आएगा थ्री लाख थर्टी थाउजेंड, इसमें तो मुझे पता चल रहा है। दूसरे वाला बता सकते हो कितना होगा? दूसरे वाला देखो, फोर लाख पे टेन परसेंट फोर लाख फोर्टी थाउजेंड होगा, फिर फोर लाख फोर्टी थाउजेंड में नाइन परसेंट। निकाला है क्या किसी ने? फोर सेवेंटी नाइन सिक्स हंड्रेड क्या? फोर सेवेंटी नाइन सिक्स हंड्रेड ये हमने निकाला। इसके बाद नेक्स्ट आपका क्या आएगा? नेक्स्ट वाला है फोर लाख, तो इसमें अब टेंशन की बात ही नहीं है, इस पे सीधा मैं लगा दूंगा one point zero eight, five one seven nine six eight आएगा, क्योंकि सेम फिगर है ना, स्मार्टली अगर आप करोगे तो। नेक्स्ट वाला भी आपका फोर लाख सेम ही है, तो एक बार स्मार्टली करोगे तो एट परसेंट लगा दोगे, बात खत्म। Five five nine four zero five. कुछ गड़बड़ किया क्या हमने? मैंने कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ किया लगता। अच्छा, मैंने रेट रेवेन्यू वाला ले लिया शायद गलती से, रेट मैंने गलती से रेवेन्यू वाला ले लिया था, ट्वेल्व परसेंट था, मैंने रेवेन्यू वाला रेट ले लिया, पूरा ही गलत हो गया। यस सॉरी सॉरी, हाँ गलती हो गया, मैंने रेवेन्यू वाला ले लिया गलती से, गलती होगी, माफ़ करना। थ्री लाख पे ट्वेल्व परसेंट लगाएंगे, थ्री लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड आएगा ये। सिली मिस्टेक है, क्योंकि मैं भी तो कभी स्टूडेंट था ना, तो सिली मिस्टेक हो सकती है, प्रैक्टिस करते करते ये सब दूर हो जाएगी। फिर नेक्स्ट आपका क्या है, फोर लाख है, फोर लाख पे पहले ट्वेल्व परसेंट चढ़ाओगे, पहले ट्वेल्व परसेंट चढ़ाओगे, फिर आपका नेक्स्ट ईयर का कितना है, टेन परसेंट है क्या, नेक्स्ट ईयर टेन परसेंट, one point one zero, four ninety two eight hundred आएगा।
ये आ गया हमारा four ninety two eight hundred. Yes correct कर लिया टिंसी जी, गलती हो गई, माफ़ कीजिएगा। फिर नेक्स्ट आपका क्या होगा पता है, four ninety two eight hundred तो निकाला हुआ है। अब नेक्स्ट ईयर थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में भी फोर लाख ही है, तो सीधा हम four ninety two eight hundred में नाइन परसेंट लगा देंगे, five three seven one five two आएगा। और नेक्स्ट ईयर हमारा क्या आएगा, eight percent, five eight zero one two four, अब सही होगा। Yes five three seven one five two ना, तो ऐसे ने पता गड़बड़ किया हुआ है, देखो five three seven one seven two लिख दिया गलती से, गड़बड़ है उनका। नेक्स्ट वाला तो five eight zero one two four सही आया था। चलो डेप्रिसिएशन लिख देते हैं। डेप्रिसिएशन हमें पता है हर साल टू लाख होगा, एट लाख चार सालों में कोई सेल्वेज तो है नहीं, तो हर साल टू लाख होगा। ये करने के बाद हमारा क्या आएगा, पीबीटी आएगा, जो आप मुझे बताइए। इसमें हम फिर हम टैक्स माइनस करेंगे एट द रेट सिक्सटी परसेंट है टैक्स, सोचो तो पैट सिर्फ फोर्टी परसेंट बचेगा, सिक्सटी परसेंट टैक्स है आई थिंक, यस। और फिर हम क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन ऐड कर देंगे। ये डेप्रीशिएशन माइनस ही इसलिए किया था ताकि बेनिफिट ले ले सके, है ना। ये हमने कर दिया। बताइए मुझे फटाफट से बताओ मुझे, फर्स्ट ईयर का one lakh twenty four thousand बताया, कितने क्या खूब, कितनी अच्छी बात है, होनहार बच्चे मेरे पास। प्रसन्ना जी दिल खुश कर दिया प्रसन्ना, कृष्णा जी ने भी ऐसे ही फास्ट हो। Prasanna ji one forty six five hundred second वाला बता रहे, one forty six five hundred, फिर two nine eight seven eight four, ये सही है ना। फिर नेक्स्ट है three two eight three two eight, क्या बात प्रसन्ना जी, इतना फास्ट, बहुत सही, three two eight three two eight निकाल लिया। फिर टैक्स सिक्सटी परसेंट माइनस करेंगे तो फोर्टी परसेंट बचेगा, तो मैं सीधा पैट लिखता हूँ one lakh twenty four thousand का into point four, forty nine thousand six hundred, है ना। One forty six five hundred into point four, sixty percent tax दे देंगे ना तो fifty eight thousand six hundred बचेगा। Two nine eight seven eight four into point four, double one nine five one four, फिर आपका three two eight three two eight into point four, one three one double three one.
सही है, अगर मैं गलत हूँ तो करेक्ट कर दो, एकदम सही है। तो अब डेप्रिसिएशन ऐड कितना करेंगे, 2 लाख रुपीस जो माइनस किया था वो ऐड कर दो, टैक्स बेनिफिट लेने के लिए माइनस किया था, ये ऐड कर दिया हमने और हमारा कैश फ्लो आ गया two forty nine six hundred, two fifty eight six hundred, three one three lakh nineteen thousand five hundred, three lakh thirty one thousand three thirty one, ये आ गया हमारा। और इनिशियल तो 8 लाख है ही हमारा। तो देयरफॉर आप मुझे बताइए present value of all cash inflow, present value of all cash inflows मुझे बता दीजिए। क्या करोगे आप, किससे पुल करोगे आप? 10% इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन है, टेंशन की कोई बात नहीं, इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन प्रीमियम है 10% हमारा। और एक बात ध्यान रखना, अगर बाई चांस यहाँ पर इन्फ्लेशन इंक्लूडिंग नहीं लिखा हुआ रहता तभी आप एज्यूम कर लेना including inflation cost of capital. क्यों? क्योंकि यहाँ पर अलग अलग केसेस में अलग अलग इन्फ्लेशन दिया हुआ है, तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं होगा कि हम इस पर आप इन्फ्लेशन एडजस्ट करें। कोई पार्टिकुलर इन्फ्लेशन होगा तब तो फिर भी हम एडजस्ट कर लें, बट अगर मान लीजिए यहाँ पर ये शब्द नहीं भी लिखा हुआ रहता तो भी हम एज्यूम कर लेते इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन। प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता, अगर ये एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन होता तो निकालने के लिए इतने सारे अलग अलग डेटा है, है ना। तो आप एज्यूम कर लेना ऐसे सिचुएशन में कि इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन ही होगा, बट ऐसे ऐसा करेगा नहीं, वो देना चाहिए उसको। तो अब मुझे बताइए कैश फ्लोज क्या आएगा। अब हम क्या करेंगे, इन सभी को इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन आपका क्या है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10% से खींचेंगे, 10% से खींचेंगे हम इसको। बताओ कितना आया, किसी ने निकाला क्या? 906988 बता तो रहे बच्चे, बहुत अच्छी बात है, लिख लिया मैंने। और present value of all cash outflows that is initial investment, वो आपका 8, एनपीवी कितना आया, eight lakh one lakh six nine double eight. Therefore project is viable, project should be accept. ये हमारा पूरा परफेक्टली करेक्ट आंसर है, ये हमारा परफेक्टली करेक्ट आंसर है। बट आईसीए ने जैसे मैंने बोला गंद मचाया, उन्होंने गलत किया है।
हाँ ठीक कर दिया क्या उन्होंने? क्या था मटेरियल में कुछ गलत हुआ था, ऐसे का स्टडी मटेरियल गलत मचा। ठीक है तो था पहले वाले पार्ट में तो गलत ही है, इस पहले वाले केस में तो गलत ही है, दूसरे वाले में भी मुझे जहाँ तक याद है गलत था। रेवेन्यू में इन्फ्लेशन एडजस्ट किया, कॉस्ट में भी इन्फ्लेशन एडजस्ट किया, ये रेवेन्यू सब ऐसे का गलत लिखा, इसमें कॉस्ट लिखना आप, यहाँ पर भी आप काट के कॉस्ट लिख दो ये, ठीक है। रेवेन्यू सब नहीं कॉस्ट है। Tax benefit on depreciation 2 lakh पे 1,20,000 लिए, रेवेन्यू कॉस्ट नेट प्रॉफिट और टैक्स माइनस किया इन्होंने, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया, उसमें टैक्स बेनिफिट डाला, प्रेजेंट वैल्यू में खींचा, आंसर यहाँ पर तो ठीक आ रहा है। मैं एक काम करता हूँ, अभी आईसी का एक बार खोलता हूँ मैं, आगे पीछे उन्होंने कुछ तो गलत किया था, मतलब वापस करने के बाद गलत किया क्या उन्होंने? नहीं ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 तब ठीक कर दिया उन्होंने, पहले गलत था मुझे याद है मटेरियल में, और 1 तो गलत किया हुआ ही है, 1 तो मैं अभी भी श्योर हूँ गलत ही है, यस 1 में गलत किया हुआ है, तो 1 भी कर ले क्या अभी हम, इलस्ट्रेशन 1 भी कर ले फटाफट से, कि आपको करने को दूँ अभी मैं इलस्ट्रेशन 1 बताओ आपको करने को दूँ कि क्या करें? सर बफर हो रहा है, नहीं बफर तो नहीं होना चाहिए, बाकी लोग बच्चे बताइए बफर हो रहा है क्या? ऐसा होना तो नहीं चाहिए, आपका इंटरनेट में दिक्कत हुआ होगा शायद बाई चांस, बफर तो नहीं है, ठीक है यहाँ पर तो इंटरनेट वगैरह मुझे तो कोई दिक्कत नज़र नहीं आ रही है, बफर नहीं होना चाहिए मेरे। यस बाकियों का कहना बफर नहीं हो रहा है। चलो एक काम करते हैं, इलस्ट्रेशन 1 भी लगी हाथ कर ही लेते हैं, आपको एग्जाम में सही ही करना पड़ेगा, आप ये समझ लीजिए एग्जाम में आपको सही ही करना है, ठीक है, इसमें भी सही हम करेंगे। देखो इनिशियल आउटले 40,000 है, एनुअल रेवेन्यू विदाउट इन्फ्लेशन बोला, एनुअल कॉस्ट भी विदाउट इन्फ्लेशन बोला, सेल्वेज नील है, यूजफुल है 4 ईयर्स है, और आपका टैक्स रेट 50% है, cost of capital including inflation दिया हुआ है 12%। तो बहुत सिंपल है ये, zero year, first, second, third, fourth, है ना, लगे हाथ फटाफट करते हैं। इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमारा फोर्टी थाउजेंड है जीरो ईयर में लगा। एनुअल रेवेन्यू, एनुअल कॉस्ट, जल्दी जल्दी कर लेते, ये सोच के करते कि अभी करके निपटा देंगे, ठीक है। Annual revenue, annual cost, annual revenue कितना, थर्टी थाउजेंड में इन्फ्लेशन डालना पड़ेगा, जी हाँ, कितना, टेन परसेंट का इन्फ्लेशन बोल ही दिया ना, तो टेन परसेंट का इन्फ्लेशन डालेंगे। थर्टी थाउजेंड आपका रेवेन्यू है, इस पर टेन परसेंट डालेंगे तो कितना आएगा, थर्टी थ्री थाउजेंड आएगा। नेक्स्ट ईयर थर्टी थ्री थाउजेंड में फिर और डालना पड़ेगा one point one zero, thirty six three hundred, दो साल का इन्फ्लेशन एडजस्ट हुआ। फिर इस पर वापस से हम कर देंगे one point one zero, thirty nine nine thirty. ये कंपेरेटिवली ईजी है पिछले वाले क्वेश्चन। फोर थ्री नाइन टू थ्री ये हमने लिख दिया यहाँ पर। साथ साथ खत्म करो मेरे साथ साथ, ठीक है। ये हमने किया। एनुअल कॉस्ट आप मुझे बता दीजिए, एनुअल कॉस्ट कितना है, टेन थाउजेंड एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन आपका टेन थाउजेंड है, तो टेन थाउजेंड तो नहीं होगा, टेन परसेंट इन्फ्लेशन चढ़ाना पड़ेगा, ये इलेवन थाउजेंड होगा और ये होगा ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड होगा मेरे ख्याल से। Eleven thousand into one point one zero वही होगा, into one point one zero, thirteen three one zero into one point one zero, one four six four one, ये हमने लिख दिया। डेप्रिसिएशन भी साथ साथ लिख देते हैं। डेप्रिसिएशन कितना होगा, फोर्टी थाउजेंड का इनिशियल आउटले, सेल्वेज कुछ है नहीं, यूजफुल है फोर ईयर्स है, तो हर साल टेन थाउजेंड का डेप्रिसिएशन। आईसीए ने इस पे भी इन्फ्लेशन चढ़ा दिया। आईसीए का आंसर पता है कब मैच करेगा, जब आप टेन थाउजेंड में भी इन्फ्लेशन चढ़ाओगे। आईसीए ने ऐसा गड़बड़ किया। हमारा क्या आएगा, पीबीटी आएगा। कितना, ये ट्वेल्व थाउजेंड है, इसमें टैक्स हम माइनस करेंगे, एट द रेट कितना परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है। सिक्स थाउजेंड हम माइनस करेंगे तो पेट आ जाएगा हमारा, बाकी का बताते जाओ सिक्स थाउजेंड आएगा। फिर डेप्रिसिएशन ऐड कर देंगे, कितना चार्ज किया था टेन थाउजेंड, ये ऐड कर देंगे, सिक्सटीन थाउजेंड हमारा आ गया हमारा। फिर उधर अब मुझे बताते जाओ एक एक करके, ये कैश फ्लोज हो गया हमारा फोर्टी थाउजेंड तो है कैश फ्लोज हो। अब मुझे इधर बताते जाओ अब एक एक करके, कितना आ रहा है, वन थ्री थ्री वन जीरो, क्या बता रहे हो, सही है क्या, इसका बता रहे हो, क्या बता रहे हो, कुछ नहीं पता चला। थर्टी सिक्स में twenty four thousand two hundred, fourteen thousand two hundred होगा मेरे ख्याल से।
है ना, 24,200, हाँ माइनस 14,200 होगा। फिर नेक्स्ट वाला होगा 29,930 एंड 19 16 620, 16 620 होगा मेरे। बताओ ना यार क्या कर रहे हो। सपना जी अपनी दुनिया में खोई हुई है, अजीबोगरीब बातें बता रही है। डेप्रिसिएशन माइनस करना है, ये माइनस, ये पहले तो माइनस करेंगे बाद में एड बैक करेंगे। 14,200, 16 620 सही है ना। फिर नेक्स्ट वाला बताइए 33 923 33 23 19 19 200 समथिंग आएगा, 19 282 आ रहा है, 19 282 आ रहा है। अब टैक्स इसमें से माइनस करेंगे इसका आधा, 7,100, 8,310 और ये आ जाएगा 9,500, 9,641। ये होगा क्या, 9 एंड 18 19, यस यही होगा मेरे ख्याल से। ये आएगा सेम 7,100, 8310, 96,400। देख लीजिएगा एक बार आप। और इसमें हम 10,000 एड बैक कर देंगे जो डेप्रिसिएशन है। ये आएगा 17,100, 3,310, 19,641। इन सबको हम क्या करेंगे, 12% से खींचेंगे। Cost of capital including inflation जो हमारा है 12 ही तो था, यस 12% से खींचेंगे। देयरफॉर आप बताइए present value of all cash in 12% से करने पर कितना आएगा, present value of cash out. तो हमारा इनिशियली तो 40,000 लग रहा है और जो फ्यूचर में कमाएंगे उसकी प्रेजेंट वैल्यू मुझे चाहिए 53433 ले लेते हैं, 0.63 ना 53433 ले लेते हैं। तो देयरफॉर हमारा क्या आएगा, N P V 134 का एन पी वी आ गया, दैट्स ऑल, बात खत्म, एन पी वी आ गया। देयरफॉर हम बोलेंगे प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्ट। हम क्या बोलेंगे, प्रोजेक्ट को मेरे भाई एक्सेप्ट करो, सब कुछ परफेक्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं यहाँ पर। बताओ परफेक्टली एकदम अच्छे से हो गया ये वाला क्वेश्चन भी। आईसीए का मैं आपको बता रहा हूँ, आईसीए में आपको आंसर मैच कराना है, आप डेप्रिसिएशन में भी इन्फ्लेशन चढ़ाओगे। उन्होंने क्या किया पता है, उन्होंने एक का कैश फ्लो निकाल लिया, फिर उस पर इन्फ्लेशन चढ़ा के दूसरे का बता रहे, जो कि मेरे ख्याल से सही नहीं है। 16,000 पहले का निकाला, मतलब पूरा ही गलत कर दिया उन्होंने, सच बताऊँ पूरा ही गलत कर दिया, गलत किया उन्होंने।
देखो गलत किया उनका आंसर गलत करने की वजह से गलत आएगा। सेवनटीन सिक्स थर्टी नाइन आ रहा है, बट रियल में थर्टीन फोर थर्टी थ्री। सही है। NPV project should be accepted. तो मैंने इन्फ्लेशन से रिलेटेड चीज़ एकदम अच्छे से क्लियर करा दिया है। अब हम आगे पता है फर्दर एनालिसिस सीखेंगे हम। ये हमने एकदम अच्छे से क्लियर कर लिया। एक सेकंड मुझे दो, रिस्क एनालिसिस का फर्दर टेक्निक्स हम सीखेंगे। टेक्निक्स ऑफ रिस्क एनालिसिस मैं आपको सिखाऊंगा, प्रैक्टिकल ही चीज़ें अभी मैं सिखाऊंगा। लास्ट में हम थ्योरी भी डिस्कस करेंगे, थोड़ा बहुत थ्योरी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। पर फिलहाल हम सारे टॉपिक्स जो है ना वो टेक्निक्स ऑफ रिस्क एनालिसिस हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। अलग अलग टेक्निक्स है जिसके बारे में हमें डिस्कस करना है। मैं लिखता हूँ टॉपिक, नया टॉपिक है टेक्निक्स ऑफ रिस्क एनालिसिस। इसके अंदर अलग अलग प्रकार के टेक्निक है। पहले वाला टेक्निक है स्टेटिस्टिकल टेक्निक, इजी है, सब समझ में आएगा। इसके अंदर आता है प्रोबेबिलिटी, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन और कोएफिशिएंट। दूसरा है कन्वेंशनल टेक्निक। समझाऊंगा मैं आपको, टेंशन ना लो, सब समझाऊंगा और बहुत इजीली इजीली समझ में आएगा। कन्वेंशनल टेक्निक्स देखिए यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट। ये सब अभी बस अब नाम, अभी आपको मुझे पता है आपको कुछ पता नहीं होगा, बहुत ही कम बच्चों को पता होगा। और एक है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट। जब हम एक एक करके एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करेंगे सबको समझ में आएगा। और अदर टेक्निक्स के बारे में हम बाद में डिस्कस, अदर टेक्निक्स हम डिस्कस करेंगे, अभी मैं इसमें कुछ नहीं लिखा। तो अभी फ़िलहाल हम बात करेंगे किसके बारे में पता है, स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स के बारे में हम फिलहाल बात करते हैं। सपोज करूँ, मान के चलता हूँ मैं ड्यूरिंग फर्स्ट ईयर मान लो मेरी बात ध्यान से सुनो, फर्स्ट ईयर में एक्सपेक्टेड कैश फ्लो, जैसे आपने देखा हमने ये जो कैश फ्लोस लिया था यहाँ पर, हमने कहा था ना रेवेन्यू हमारा थर्टी थाउजेंड होगा, कॉस्ट हमारा टेन थाउजेंड होगा, ऐसे करके हमने कैश फ्लोस निकाला। ये एक्चुअल कैश फ्लोस है क्या बताइए? ये हमारा क्या एक्चुअल कैश फ्लोस है? नहीं, ये तो सारे एक्सपेक्टेड कैश फ्लोस हम निकाले हैं। समझ में आ रहा है? ये तो हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर रहे हैं ना, फ्यूचर में क्या हो सकता है हमें नहीं पता, क्या पता फ्यूचर में हमें अलग अलग प्रकार के कैश फ्लोस हमें नजर आए जिसमें से हमने कोई एवरेज कैश फ्लोस निकाला। जैसे आपने रेवेन्यू यहाँ पर पकड़ा है कि थर्टी थाउजेंड का हमारा रेवेन्यू हो सकता है, ये तो एक्सपेक्टेड है। हम तो आज जीरो ईयर में बैठे बैठे ये डिसाइड कर रहे कि प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। आप बताइए इस प्रोजेक्ट में रिस्क है कि नहीं है? आप एकदम सिंपल सी बात मुझे बताओ, क्या इस प्रोजेक्ट में रिस्क है कि नहीं है? हम जो सोचेंगे जरूरी थोड़े ना वही होगा। होता है क्या जो हम सोचते हैं? जो हम सोचते हैं वो होता है कि आप भी जैसे एग्जाम के लिए बनाते हो, अच्छा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में लेके आऊंगा सेवेंटी फाइव, AFM में लेके आऊंगा सेवेंटी और ऑडिट में लेके आऊंगा फोर्टी, मान लो फॉर एग्जांपल डीटी में लेके आऊंगा फोर्टी फाइव और आईडीटी में लेके आऊंगा फिफ्टी और मान लो सिक्स पेपर में लेके आऊंगा समथिंग फोर्टी। ऐसे करके मैंने एक एग्रीगेट बनाया, मैंने कहा थ्री हंड्रेड क्रॉस हो रहा है और मैं पास हो जाऊंगा बल्ले बल्ले। तो मैंने बोला प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड, चलो ठीक है हम सीए ज्वाइन कर लेते हैं, बात खत्म, सीए बन जाएंगे हम। ऐसे ऐसे करके हम ये सारी चीजें कर लेंगे और इस साल में हम सीए बन जाएंगे, इस साल में हम शादी कर लेंगे, इस साल में हम बच्चे पैदा कर लेंगे, इतने पैसे जमा कर लेंगे, ये ये हो जाएगा वगैरह वगैरह वगैरह। हम प्लानिंग करते और हम बोलते हैं हाँ अच्छा लग रहा है सीए ज्वाइन करके, मजा तो आ रहा है। बट जो आपने सीए ज्वाइन करते समय प्लानिंग किया था, जो आपने सोचा था, वो हुआ क्या? बहुत जनों के साथ हुआ भी तो बहुत जनों के साथ नहीं भी हुआ, है ना। तो आप यहाँ पर ये समझ लो, अभी सिनारियो सेंसिटिविटी वगैरह के बारे में हम बात नहीं कर रहे, प्रवीण जी क्यों बीच में डाल रहे हो, है ना। अदर टेक्निक्स मैंने कहा ना बाद में लेटर ऑन डिस्कस करूंगा, सभी चीज अभी लिख के बता दूंगा तो दिमाग में कुछ आएगा नहीं। पहले आप स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स के बारे में आप डिस्कस कर रहे हैं, जो आप समझो मेरी बात। तो मैंने आपको ये समझाया कि हम ये सभी चीजें <clears throat> प्रेडिक्ट कर रहे हैं, जरूरी नहीं ये होगा। तो ये जो मैंने मान लो फॉर एग्जांपल ये कैश फ्लो जो मैंने प्रेडिक्ट किया है, ये क्या पता अलग अलग मैंने प्रेडिक्ट करके निकाला है सिक्सटीन थाउजेंड। मैंने सोचा होगा अगर मान लो मार्केट में बूम रहेगा, मार्केट में बूम रहेगा आगे जाके, तब हम सेवेंटी थाउजेंड क्या पता कैश फ्लो जनरेट करें। मार्केट का एवरेज रहेगा, ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं होगा, एवरेज मार्केट में वर्क करेगा, तो बोलेंगे फिफ्टी थाउजेंड कैश फ्लो होगा। मार्केट में अगर क्राइसिस आ जाएगा तो कैश फ्लो और कम होगा, जैसे हमने देखा था डीमोनेटाइजेशन के वक्त, कोविड के वक्त, उस वक्त में मार्केट में क्राइसिस चल रहा था, तो उस वक्त बहुत सारी कंपनी ने कैश फ्लो जनरेट ही नहीं किया, उस वक्त कैश फ्लोज कम भी हो सकते हैं। अगर मार्केट बूम में रहेगा मान लो, ठीक है, लोगों के पास पैसे होंगे खर्च करने के लिए, जो भी लोग हैं जो आपके कंज्यूमर है उनके पास अवेलेबल पैसे रहेंगे खर्च करने के लिए, तो वो ज़्यादा खर्च करेंगे, हमारी सेल ज़्यादा बढ़ेगी।
तो अलग अलग फैक्टर्स हो सकते हैं, अलग अलग सिचुएशन हो सकता है, अलग अलग सिनारियो हो सकता है। तो यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि मान लो डिफरेंट सिनारियोज है, मैं लिखता हूँ यहाँ पर सिनारियोज। आपका बेस्ट सिनारियो भी हो सकता है, आपका बेटर सिनारियो भी हो सकता है और वर्स्ट सिनारियो भी हो सकता है। चलो चार अलग अलग और वर्स्ट सिनारियो हो सकता है। चार सिनारियो मैंने लिखा, अलग अलग सिनारियो में अलग अलग कैश फ्लो। हमने ये सोचा, मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर बेस्ट सिनारियो हुआ ना तो हम कैश फ्लो जो है ना वो सेवेंटी थाउजेंड हम कैश फ्लो जनरेट कर लेंगे अगर बेस्ट सिनारियो हुआ। लेकिन अगर बेस्ट नहीं हुआ, बेटर सिनारियो हुआ, तो हमने सोचा कि नहीं हम तब है ना मान के चलिए बेटर सिनारियो में हम फिफ्टी फाइव थाउजेंड ही जनरेट कर पाएंगे। लेकिन अगर गुड सिनारियो हुआ तो फोर्टी फाइव थाउजेंड तो होगा, अगर वर्स्ट सिनारियो हुआ तो मान लीजिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ही कैश फ्लो। ये चार अलग अलग सिचुएशन, इसमें नेगेटिव भी हो सकता है, मैंने नेगेटिव रखा नहीं, ये चार अलग अलग सिनारियो के कैश फ्लो हैं। अब ऑब्वियसली बात है हम प्रोबेबिलिटी भी बता सकते हैं, जैसे हम ये भी बोल सकते हैं कि सबकी प्रोबेबिलिटी बराबर है, फ्यूचर में बेस्ट सिनारियो भी हो सकता है, प्रोबेबिलिटी 25% है, बेटर सिनारियो की भी प्रोबेबिलिटी 25% है, गुड सिनारियो की भी प्रोबेबिलिटी 25% है, मान लो वर्स्ट सिनारियो की भी प्रोबेबिलिटी 25% है, सबको हमने बराबर वेट दे दिया। और या फिर मान लीजिए हमने एक्सपर्ट से डिस्कस किया और हमने पता किया कि मान लो हमें लग रहा है कि बेस्ट सिनारियो होने का चांस तो जस्ट 15% है, ये हमने माना, और हमने माना बेटर सिनारियो होने का चांस जो है तो मैं थोड़ा सा अलग लेता हूँ, ट्वेंटी परसेंट लेता हूँ। मैं कह रहा हूँ कि बेस्ट सिनारियो होने का चांस ट्वेंटी परसेंट है, बेटर सिनारियो होने का चांस फोर्टी परसेंट है, बेटर सिनारियो होने का चांस चलो ठीक है फोर्टी ज़्यादा ले लेता हूँ, फोर्टी फाइव परसेंट ले लेता हूँ। गुड सिनारियो होने का चांस ट्वेंटी फाइव परसेंट और वर्स्ट सिनारियो होने का चांस टेन। तो मैंने ये हंड्रेड परसेंट कर दिया। मैंने बोला अलग अलग की प्रोबेबिलिटी मैंने दे दिया, अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग की प्रोबेबिलिटी, ये अलग अलग होने का चांस है प्रोबेबिलिटी। तो आप बताइए क्या हम एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज नहीं निकाल सकते? फिर एक सिंगल एक्सपेक्टेड कैश फ्लो नहीं निकाल सकते? अब एक सिंगल एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल सकते हैं। कैसे? हम बोलेंगे कि सेवेंटी थाउजेंड भी हो सकता है, फिफ्टी फाइव भी हो सकता है, फोर्टी फाइव भी हो सकता है, ट्वेंटी फाइव भी हो सकता है फ्यूचर में, और इनकी प्रोबेबिलिटीज दी हुई है। तो प्रोबेबिलिटीज को ध्यान में रखते हुए हम एक्सपेक्टेड निकाल लेंगे कैश फ्लो। हम बोलेंगे सेवेंटी थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट फोर्टी फोर्टीन थाउजेंड ले लिया, फिफ्टी फाइव थाउजेंड का forty five percent twenty four seven fifty ले लिया, फोर्टी फाइव थाउजेंड का twenty five percent eleven two fifty ले लिया, और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट यानी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड।
ये ले लिया। तो आप बताइए देयरफॉर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो क्या होगा हमारा, fourteen thousand plus two four seven five zero plus double one two five zero plus twenty five hundred. कुछ गड़बड़ हुआ है, फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा मेरे ख्याल से। Thirty four, thirty eight, thirty nine, forty, fifty two thousand five hundred expected cash fifty two thousand five hundred होगा। अब एक बात बताओ मुझे, मेरे मान लो मैं चार्टेड अकाउंटेंट हूँ, एक क्लाइंट मेरे पास आया, क्लाइंट ने मुझे बोला कि जो मेरा प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्ट में आप मुझे बताइए ना कि एक्सपेक्टेड कैश फ्लो मेरा हर साल क्या होगा। एक बार भूल जाओ इन्फ्लेशन वगैरह, हमने बोला कि जो आप इन्फो दे रहे हो उस हिसाब से फर्स्ट ईयर में आपका एक्सपेक्टेड कैश फ्लो जो है फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा। अब पता है क्लाइंट क्या बोल रहा है, क्लाइंट बोल रहा है कि इस बात की गारंटी दे सकते हो फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा। मैं बोलूँगा नहीं, मैं गारंटी नहीं दे सकता, ये तो एक्सपेक्टेड है। क्या इसमें रिस्क है या नहीं है? क्या मैं हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन के साथ बोल सकता हूँ कि fifty two thousand five hundred ही कैश फ्लो होगा? मेरे भाई हंड्रेड परसेंट तो छोड़ो, आपका ये फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड चारों सिचुएशन में नहीं नजर आ रहा है। हमने तो ये चारों का एक एवरेज एक्सपेक्टेड लिया हमने जो हो सकता है। तो कहने का मतलब ये रिस्क है इसके अंदर, हाँ या ना? इसके अंदर रिस्क है कि नहीं आप मुझे ये बताइए, इसके अंदर रिस्क है या नहीं आप मुझे बताइए, रिस्क है या नहीं इसके अंदर? ऑब्वियसली बात है इसके अंदर रिस्क है। कितना रिस्क है आप मुझे बताओ, कितना रिस्क है इसके अंदर, वो हमें निकालना पड़ेगा। जैसे अगर मान लो फॉर एग्जांपल, एक और बात आपको बताता हूं मैं, एक और एग्जांपल लेता हूं। मान लो सिचुएशन ऐसा होता कि बेस्ट सिनारियो में भी कैश फ्लो fifty two thousand five hundred होता, हम बोल रहे हैं बेटर सिनारियो में भी कैश फ्लो fifty two thousand five hundred होता, गुड सिनारियो में भी कैश फ्लो fifty two thousand five hundred होता, और वर्स्ट सिनारियो में भी कैश फ्लो fifty two thousand five hundred होता। और ऐसे सिचुएशन में जब आप कैश फ्लो निकालोगे तो fifty two thousand five hundred ही आएगा। आप देख लो फाइव टू फाइव जीरो यानी eleven thousand ten thousand five hundred होगा ये। Fifty two five hundred into point four five ये टू थ्री सिक्स टू फाइव है। Fifty two five hundred into point two five one three one two five है, और फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव टू, आप देख लो ये fifty two thousand five hundred. तो मैंने दो अलग इंफॉर्मेशन रखा, देखो यहाँ पर और यहाँ पर। यहाँ पर मैंने क्या बोला कि हर सिनारियो में फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा आपका, और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो हमने क्या बोला फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। आप बताओ यहाँ पर मैं गारंटी दे सकता हूँ कि फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा? जी हाँ, यहाँ पर मैं गारंटी दे सकता हूँ। मैं बोलूंगा कोई भी सिनारियो हो आपका फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का ही कैश फ्लो होगा। क्या यहाँ पर कोई रिस्क इन्वॉल्व है? कोई भी प्रकार का रिस्क इन्वॉल्व नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एवरेज सिचुएशन में सेम फिगर है, कोई भी प्रकार का रिस्क नहीं है यहाँ पर।
सेम सिचुएशन है कोई भी प्रकार का। ये यूजुअली पता कहाँ होता है, ये यूजुअली गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह में होते हैं। जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होता है, गवर्नमेंट बॉन्ड्स होता है, वो जब हम लेते हैं तो उससे रिलेटेड जो हमें कैश फ्लो मिलता है वो फिक्स्ड फिक्स्ड मिलेंगे हमें। या फिर जो हम फिक्स्ड डिपॉजिट वगैरह बैंक में करते हैं वहां पर आपको देखने को मिलेगा, कोई भी रिस्क नहीं है, इसलिए वहां पर आपको इंटरेस्ट रेट या रिटर्न भी जो मिलता है वो रिस्क फ्री मिलता है, उसमें कोई भी रिस्क का एडजस्टमेंट नहीं होता, बहुत ही कम मिलता है, रिस्क फ्री रेट ही मिलता है, तो वहाँ कोई रिस्क ही नहीं यूजुअली। लेकिन आप किसी भी बिजनेस में प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करोगे तो वहां पर रिस्क होगा, वहां पर आपको इस प्रकार नहीं देखने को मिलेगा क्या। तो वही आप मुझे बताइए कि यहां पर हमने देखा, यहां पर मैं बता रहा हूं कोई रिस्क नहीं है, बट यहां पर मेरा रिस्क है, और ये रिस्क क्या है, कितना है, वो हम निकालना भी सीखेंगे। ऐसे तो मैं पोर्टफोलियो में आपको डिटेल में सिखाऊंगा रिस्क निकालना, एक एक चीजों पे डिटेल से बारीकी से हम सीखेंगे रिस्क कैसे निकालना चाहिए, तो वहां पर ही हम सीखते हैं बेसिकली। वेरिएंस सीखते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन सीखते हैं, कोवेरिएंस सीखते हैं, और भी हम weights of minimum risk portfolio, बहुत चीजें सीखते हैं वहां पर, बीटा, बहुत सारी चीजें हम सीखते हैं वहां पर, है ना, वो हम पोर्टफोलियो में सीखते हैं। बट यहाँ पर भी कुछ कुछ चीजें, कुछ कुछ छोटी छोटी बातें जो मुझे आपको बताना है, हल्का फुल्का मैं यहाँ पर भी ज्ञान दूंगा, बाकी पूरा डिटेल में हम पोर्टफोलियो में सीखेंगे। यहाँ पर भी जितना नीड है उतना तो मैं आपको बताऊंगा। आपने एक बार तो इस बात से आप संतुष्ट हो गए कि हाँ सर रिस्क तो है, ये हमें समझ। तो अब हम निकालेंगे risk, calculation of risk involved on above expect. अब मैं आपको रिस्क निकालना, रिस्क अब देखिए चार सिचुएशन हमें दिखा, सेवेंटी थाउजेंड भी हो सकता है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड भी हो सकता है कैश फ्लो, फोर्टी फाइव थाउजेंड भी हो सकता है और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, जिसका हमने expected cash flow, average expected cash flow अगर हम बात करें तो हमने कितना पकड़ा है, टू थाउजेंड। प्रोबेबिलिटी है कितना, point two zero, point four five, twenty percent मतलब पॉइंट टू जीरो होगा, फोर्टी फाइव परसेंट मतलब forty five by hundred, point four five हो जाएगा, और point two five, point one zero, ये हमारा प्रोबेबिलिटी होगी। चलिए तो अब मुझे आप बताइए तो इससे हमने क्या किया, हमने इसी में तो प्रोबेबिलिटी निकाल के ये निकाला। अब हम पता है क्या निकालते हैं, हम गैप्स निकालते हैं। गैप्स मतलब रिस्क निकालते हैं। आप देखो मेरी बात सुनो, हमने पकड़ा है, हमने तो अपने क्लाइंट को बताया कि देख तू जा घर, तेरा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो 52,500 होगा, बट रियल में 52,500 तो दिख ही नहीं रहा है, रियल में तो 70,000 होगा या 55,000 होगा या 45,000 होगा या 25,000 होगा। तो अब मुझे बताइए, अगर हमने क्लाइंट को बोला है 52,500 होगा, लेकिन अगर 70,000 हो गया तो रिस्क है। आप बोलोगे सर कहाँ रिस्क है, फायदा है, रिस्क है ये। गैप मतलब ही रिस्क होता है, क्योंकि ये जो हमने निकाला है ये बड़ा और छोटा फिगर का एक बीच का निकाला हमने, क्योंकि ये जो जब भी आएगा ना एक्सपेक्टेड कैश फ्लो, इसमें इसका बड़ा फिगर भी होगा छोटा फिगर भी होगा, उन दोनों का बीच का तो क्या एवरेज आएगा आपका, है ना। तो आपका जो रिस्क होता है ना वो फेवरेबल हो या अनफेवरेबल हो, वो रिस्क ही होता है आपका। बाकी डिटेल में पोर्टफोलियो में सीखेंगे। तो यहाँ पर आप मुझे बताइए गैप है कि नहीं, रिस्क है कि नहीं? यस रिस्क है। यहाँ पर रिस्क में फेवरेबल है अनफेवरेबल है वो हम बाद में बात करेंगे, पर रिस्क तो है। देखो हमने क्लाइंट को बोला 52,500, बट अगर 70,000 हो गया तो गैप कितने का, रिस्क कितने का? हम बोलेंगे सर 17,500 का गैप है। चलो ये हम यहाँ पर साइड में लिख देते हैं फेवरेबल, फेवरेबल 17,500 का गैप है, रिस्क है। क्यों रिस्क है? क्योंकि 70,000 हो गया तो देखो गैप है यहाँ पर, हमने तो क्लाइंट को बोला एक्सपेक्टेड कैश फ्लो तेरा 52,500 होगा, बट अगर 70,000 हो गया तो मतलब इसमें गैप है, फेवरेबल रिस्क है, क्योंकि इसको भी हमने इसकी मदद से इन सबको बेस में लेते हुए हमने निकाला था 52,500, 70,000 हुआ तो 17,500 का गैप है, रिस्क है आपका। लेकिन वही सोचो, अब आपको एक बात बता रहा हूं मैं, अगर मान लो हम ये लेते हैं और इसका भी एवरेज 52,500 होता तो बोलते हमने तो क्लाइंट को बोला 52,500 और अगर 52,500 हो गया तो गैप ही नहीं होता। तो अगर मैं इन डेटा को करता तो कोई गैप ही नहीं आता, बट यहाँ पर तो इंस्टेड ऑफ 52,500 यहाँ पर 70 है, बट हमने क्लाइंट को बताया 52,500, यानी आपका गैप आ रहा है 17,500 का, डेट इज व्हाट रिस्क, ये रिस्क है आपका। सेकंड वाले में कितने का रिस्क है? देखो 52,500 क्लाइंट को बताया, अगर 55,000 हो गया तो कितने का रिस्क है? ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का रिस्क है, ये भी फेवरेबल, ये भी फेवरेबल है। नेक्स्ट हमने 52,500 क्लाइंट को बताया, अगर 45,000 हो गया तो अच्छा तब भी दिक्कत है, तब तो अनफेवरेबल रिस्क दिख रहा है मुझे, कितने का? 7,500 का अनफेवरेबल। और इसके बाद नेक्स्ट आपका 25,000 अगर हुआ, मैंने तो क्लाइंट को 52,500 बताया, अगर 25,000 हुआ तो 27,500 का अनफेवरेबल। ठीक है, मैंने गैप निकाल लिया ये।
अब देखो आप, ये जो मैं अनफेवरेबल लिख रहा हूँ ना, चलो इसको मैं साइन दे देता हूँ यहाँ पर, ये माइनस पे रहेगा, ये माइनस पे रहेगा, ये प्लस, क्योंकि फेवरेबल रिस्क जो है प्लस में रहेगा, क्योंकि जो हमने क्लाइंट को बताया एक्सपेक्टेड कैश फ्लो उससे ज़्यादा है मतलब प्लस का सिंबल आएगा, और कम है मतलब माइनस का सिंबल आएगा। बट मेरी बात ध्यान से सुनो, ये सारे रिस्क हैं, ये सारे रिस्क है। आप ये नहीं बोल सकते प्लस वाला है तो अच्छा रिस्क है, नहीं, रिस्क मतलब गैप, गैप मतलब रिस्क और फ्लक्चुएशन, और ये सारे रिस्क ही आपके, चाहे फेवरेबल हो या अनफेवरेबल हो, ये सारे रिस्क है। और आपको पता है ये जो रिस्क है ना, ये रिस्क हमेशा जीरो आएगा अगर इसका हम एवरेज करेंगे। अगर मैं प्लस माइनस को ध्यान में रखूं तो एवरेज करूंगा तो जीरो आएगा। आप करके देख लो सेवनटीन थाउजेंड, आप ऐसा मत कर सकते इसका total divide by total divide by something कुछ नहीं करना। आप ये देखो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे ट्वेंटी परसेंट लगाओ, ये गैप है। अगर मैं गैप का एक एवरेज गैप निकालूं, मैं बोलूंगा सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे ट्वेंटी परसेंट लगाऊं, कितना आएगा, थर्टी फाइव हंड्रेड आएगा प्लस में। दूसरा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का गैप का पॉइंट फोर फाइव अगर हम करें तो कितना आएगा, डबल वन टू फाइव, ये भी आपका प्लस में रहेगा। दूसरा सेवेंटी फाइव हंड्रेड नेगेटिव है, इसका पॉइंट टू फाइव, ये आएगा minus one eight seven. Next twenty seven thousand five hundred negative का ten percent two seven five zero आएगा, minus two seven five zero. आप देख लो इनको प्लस वाले को टोटल करेंगे कितना आएगा, फोर सिक्स टू फाइव आएगा, माइनस वाले को भी करोगे फोर सिक्स टू फाइव ही आएगा, प्लस माइनस कैंसिल जीरो ही आने वाला, गैप जीरो आएगा। क्यों जीरो आ रहा है उसके पीछे भी कारण मैं बता देता हूँ क्यों, क्योंकि आपने ये जो निकाला है एक एवरेज निकाला इन सभी का, तो इनका जो गैप्स होगा उसका एवरेज तो जीरो ही होना है, क्योंकि ये कहीं पर बीच में इसका, इसका ऊपर की भी वैल्यू होगी, इसकी नीचे की भी वैल्यू होगी, दोनों का एवरेज तो जीरो ही होना है ना। कि कहीं ना कहीं बीच का गैप है, तो ऊपर का गैप नीचे का गैप मिला के क्या होगा, जीरो ही होगा, ये आपको समझना है। लेकिन मैंने जैसे आपको बताया हमें क्या करना चाहिए पता है, हमें ये करना है, हम इन सबको प्लस माइनस माने नहीं, हम सबको प्लस मानेंगे, हम सबको रिस्क मानेंगे। तो देखा जाए तो ऐसे भी करा जा सकता था कि हम इन सबको पॉजिटिव मानते हुए सबको गैप मान लें, बट जब मॉडल बनाया गया तो बोला गया कि नहीं ऐसे डायरेक्टली तो सबको फेवरेबल गैप मानना सही नहीं है, आप एक काम करो इसको स्क्वायर कर दो, इसको स्क्वायर कर दो। स्क्वायर करने से फायदा क्या होता है पता है, मान लीजिए सेम फिगर से अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो नेगेटिव नेगेटिव बिकम्स पॉजिटिव। जैसे अगर मैं 75 मिनट मेरा नेगेटिव है, इसको मैं मल्टीप्लाई कर दूं 75 minute negative, minus minus sign cut हो जाएगा, प्लस साइन आ जाएगा। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, गैप स्क्वायर करते, जिससे आपका माइनस साइन, माइनस का साइन हट जाए। माइनस का साइन हट जाएगा मतलब फेवरेबल और अनफेवरेबल वाली चीज हट जाएगी। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, हम क्या करेंगे, गैप स्क्वायर करेंगे। जो आपका गैप आया ना, इस गैप्स को पता है क्या कहते हैं, एक्स माइनस एक्स बार भी बोल सकते हैं। ये आपकी एक्स की वैल्यू है और इसे हम क्या मानते हैं पता है, एक्स बार बोलते हैं। वो बाद में आप सीख जाओगे, अभी फिलहाल आप ऐसे समझो, गैप स्क्वायर करेंगे।
सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का क्या करें बताइए, सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे इंटू सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, बहुत बड़ा फिगर आएगा, three zero six two five double zero double zero ये हमने कर दिया। Next twenty five hundred into twenty five hundred, six lakh twenty five, six twenty five, seventy five hundred into seventy five hundred, five six two five zero double zero, twenty seven five hundred into twenty seven five hundred, seven five six two five double zero double zero. ये मैंने गैप स्क्वायर निकाला। तो अब इससे मैं क्या समझता हूँ, देखो मैं बोलूँगा पता है मेरे लिए यही काम की चीज़, ये मेरे लिए काम की चीज़ नहीं है, यही मेरे लिए वेरिएंस है, यही मेरे लिए रिस्क है, ये मेरे लिए रिस्क है। जैसे मैंने बोला अलग अलग सिनारियों में बेस्ट, बेटर, गुड, वर्स्ट। तो जैसे मैंने अलग अलग सिनारियों का कैश फ्लोज बताया था ना, अलग अलग सिनारियों का कैश फ्लो से मैंने एक एवरेज कैश फ्लो निकाला प्रोबेबिलिटी लगा के, वैसे अलग अलग सिनारियों का मेरा रिस्क भी आ गया। तो ये जो वेरिएंस है ना, ये इंडिविजुअल रिस्क है, इंडिविजुअली अलग अलग सिनारियो का, यानी बेस्ट सिनारियो का रिस्क ये हो गया, बेटर सिनारियो का रिस्क ये हो गया, गुड सिनारियो का रिस्क ये हो गया, वर्स्ट सिनारियो का रिस्क ये हो गया। मतलब इंडिविजुअल वेरिएंस है, अलग अलग सिनारियो का रिस्क है। ये क्या है? अलग अलग सिनारियो का रिस्क, हम इंडिविजुअल वेरिएंस कहते हैं। समझ में आया? अलग अलग सिनारियो का रिस्क है। एक बात बताओ, जब आपने बहुत सारे अलग अलग कैश फ्लो से एक एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाला था, कैसे निकाला था? प्रोबेबिलिटी लगा के, इंडिविजुअल कैश फ्लोस में प्रोबेबिलिटी लगा के आपका एक एक्सपेक्टेड एवरेज कैश फ्लो आया था ना। वैसे वैसे ही अगर मैं इंडिविजुअल रिस्क, अगर मैं मेरे से क्लाइंट पूछेगा कि बता रिस्क क्या, मैं बता दूंगा देख तेरा बेस्ट सिनेरियो में तेरा ये रिस्क है, तेरा बेटर सिनेरियो में ये रिस्क आ रहा है, गैप जो गैप यानी रिस्क, तेरा गुड सिनेरियो में ये रिस्क आ रहा है, तेरा वर्स्ट सिनेरियो में ये रिस्क आ रहा है। वो क्लाइंट पागल हो जाएगा, वो बोलेगा भाई जैसे तूने मुझे एक सिंगल कैश फ्लो बताया था ना, वैसे तू मुझे एक सिंगल ही रिस्क का अमाउंट बता। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसका एवरेज कर देंगे। कैसे करेंगे? ये इंडिविजुअल रिस्क में प्रोबेबिलिटी लगा देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, एवरेज रिस्क आ जाएगा आपका। और उसी एवरेज रिस्क को हम क्या कहते हैं पता है? वेरिएंस कहते हैं। मैं लिख देता हूं यहां पर एवरेज वेरिएंस।
उसी को हम वेरिएंस कहते हैं, एवरेज वेरिएंस, और जिसे हम सिग्मा स्क्वायर एक्स भी कहते हैं, सिग्मा स्क्वायर एक्स। तो यानी करना कुछ नहीं है हमें, हमें ये जो अमाउंट है इस पे ये प्रोबेबिलिटी लगाना है। इंडिविजुअल वेरिएंस में प्रोबेबिलिटी लगाएंगे, हर इंडिविजुअल वेरिएंस में प्रोबेबिलिटी लगाएंगे, क्योंकि हम बोलेंगे ये रिस्क होने की प्रोबेबिलिटी 20% है, ये रिस्क होने की प्रोबेबिलिटी 45% है, ये रिस्क होने की प्रोबेबिलिटी 25% है, ये रिस्क होने की प्रोबेबिलिटी 10% है। तो उसी से हमने क्या किया, एक एवरेज रिस्क निकाल लिया, एक एवरेज वेरिएंस निकाल लिया। वही एवरेज वेरिएंस हमारा क्या होगा, एक सिंगल रिस्क होगा, एवरेज वेरिएंस। तो मुझे बताइए एवरेज वेरिएंस क्या आया, बताओ मुझे, आप क्या मुझे बता सकते हो, जल्दी से बताओ मुझे क्या है, मुझे जल्दी से बताओ, बताओ मुझे, आप लोग खुद बताओ, मैं नहीं करूंगा। इस पे क्या करोगे, ये प्रोबेबिलिटी लगाओगे, इस पे लगाओगे इनटू दिस, ये इनटू दिस, ये इनटू दिस, और आपका आ जाएगा। जैसे इन सब में हमने ये प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करके ये निकाला था, वैसे गैप में भी प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करके निकालेंगे। तो आया क्या नहीं आया बताओ, बताओ मुझे जल्दी से बताओ मुझे, लेट ना करो। One five three seven five double zero double zero बताया किसी ने, ये आया एकदम अच्छे से। अब पता है हम क्लाइंट को क्या बोल रहे हैं, हम पता है क्लाइंट को ये बोल रहे हैं, देख तेरा एक्सपेक्टेड एवरेज कैश फ्लो जो है 52,500, तेरा एक्सपेक्टेड एवरेज रिस्क जो है, जिसे हम वेरिएंस भी कहते हैं, सिग्मा स्क्वायर एक्स, वो हम बताए क्या बता रहे हैं, one five three seven five double zero. आपको पता है क्या हुआ, वो क्लाइंट वहीं बेहोश हो गया। वो बोला मैं, मुझे नहीं जीना, मैं जा रहा हूँ मरने के लिए। वो पागल हो गया, वो बेहोश हो गया। बोले क्या पागल बात कर रहे हो आप यार, हमारा कैश फ्लो देखिए, हम छोटे मोटे आदमी, छोटा मोटा धंधा कर रहे हैं, seventy thousand, fifty five thousand, forty five thousand हमारे ये कैश फ्लो है, इसका टोटल भी करे तो उससे भी ज्यादा आप तो रिस्क बता दे रहे हो। वो बेहोश हो गया, पता है एक घंटा लगा उसे उठाने में। मैं बोले मेरा कैश फ्लो होगा 52,500 का और आप हमें रिस्क बता रहे हो one five three seven five double zero double zero, इतना अमाउंट तो हमने जिंदगी में कभी नहीं देखा। कितना आ रहा है देखो, fifteen crore thirty seven lakh fifty thousand rupees. अरे बाप रे, वो पागल हो जाएगा।
पर होगा तो होगा, ये रिस्क है आपका, क्या कर सकते हैं। और ये हुआ क्यों पता है? क्योंकि हमने नेगेटिव पॉजिटिव को एलिमिनेट करने के लिए हमने क्या किया, स्क्वायर कर दिया था। याद है आपको, नेगेटिव पॉजिटिव को एलिमिनेट करने के लिए हमने स्क्वायर किया था रिस्क को। रियल मायने में ये रिस्क था, मैंने तो बोला था हम सीधा प्लस माइनस को इग्नोर करते हुए 17,500, 2500, 7,500 और इन सबको प्लस लेके हम प्रोबेबिलिटी लगा देते, तब आपका एवरेज आ जाता। हम सीधा बोलते थे तेरा 17,500 का रिस्क है, 2500 का रिस्क है, 7500 का रिस्क है, 27,500 का रिस्क है, और इससे हम निकाल देते, बता देते कि एवरेज रिस्क आपका। क्यों अननेसेसरीली स्क्वायर क्यों किया? ये प्लस माइनस को हटाने के लिए। आप सीधा भी तो इस माइनस को हटा देते, एब्सोल्यूट टर्म्स में ले लेते, एब्सोल्यूट टर्म्स में सारा पॉजिटिव ले लेते, आप बात खत्म। एक बार करके भी देखते हैं ऐसा, एक बार मुझे बताइए, अगर हम एब्सोल्यूट टर्म्स में सभी को प्लस मान लेते तो ऐसे सिचुएशन में हमारा रिस्क क्या होता? इंडिविजुअल रिस्क ये होता 17,500 बेस्ट सिनेरियो में रिस्क होता, 2500 बेटर सिनेरियो में रिस्क होता, 7500 आपका गुड सिनेरियो में, माइनस प्लस को इग्नोर करेंगे एब्सोल्यूट टर्म्स में, क्योंकि रिस्क मतलब रिस्क चाहे प्लस हो या माइनस हो, और आपका 27,500 आपका रिस्क होता एब्सोल्यूट टर्म्स में। और इस पे फिर क्या करते हैं, प्रोबेबिलिटी लगा के हम बता देते कि एवरेज रिस्क क्या होगा। तो एक बार करो 17,000, एक बार निकालते 17,500 इंटू पॉइंट टू कितना आएगा, 35 मिनट आएगा। 2500 इंटू पॉइंट फोर फाइव ये कितना आएगा, डबल वन टू फाइव आएगा। 7500 इंटू पॉइंट टू फाइव ये आएगा 1875, और लास्ट का 27,500 इंटू इंटू पॉइंट वन जीरो ये आ रहा है 2750। कितना आ रहा है देखो, 3500 plus one one two five plus one eight seven five plus two seven five zero, ये आ रहा आपका अराउंड 9250, 9250 का आ रहा हमारा रिस्क है ना, ये 9250 का रिस्क आता हमारा। तो हम बोल देते हैं 9250 का रिस्क है, लेकिन हमने ये ऐसे किया, पर ऐसा करना नहीं अब कभी भी हम ऐसा नहीं करते। ये जो मैंने 9250 निकाला, अप्रोक्सीमेटली 9000 मान लो 10,000, अप्रोक्सीमेटली 10,000 का रिस्क आता अगर एब्सोल्यूट टर्म्स में लेते, बट हमने स्क्वायर करके ये रिस्क निकाला। ये रिस्क अपनी जगह में सही है, लेकिन ये क्लाइंट को, क्लाइंट का दिमाग घुमा देगा, और इसलिए एक स्टैंडर्डाइज फॉर्म निकाला गया। बोला गया कि यार ये दिक्कत करेगा, क्लाइंट को मुसीबत देगा, क्लाइंट को समझ में नहीं आएगा, वो चक्कर खा के गिर जाएगा अननेसेसरीली। आप एक काम करो, क्लाइंट को एक स्टैंडर्डाइज फॉर्म में बताओ, स्टैंडर्ड डेविएशन बताओ। स्टैंडर्ड डेविएशन और कुछ नहीं है, स्टैंडर्डाइज फॉर्म में। वो क्या कहता है पता है आपका, स्टैंडर्ड डेविएशन एक स्टैंडर्डाइज फॉर्म में, रियल में रिस्क तो यही है जो आपने निकाला। स्टैंडर्ड डेविएशन क्या कहता है पता है, जो आपने वेरिएंस निकाला था ना सिग्मा स्क्वायर एक्स, उसको रूट कर दो आप। क्यों रूट कर दो, पहले आपने स्क्वायर किया था ना, रूट कर दो आप, तो ये आपका क्या आएगा पता है, Root over one five three seven five double zero double zero, root कर दिया आपने, one five three seven five double zero double zero, ग्यारह one two three double nine, twelve thousand three hundred ninety. अब जाके सांस में तेरी सांस आई, आपको पता है। अब वो क्लाइंट बोलेगा सांस में तेरी सांस मिली तो मुझे सांस आई, है ना। तो अब देखो यानी हम बोलेंगे कि देख क्लाइंट चक्कर खाने की जरूरत नहीं है, तेरा एवरेज कैश फ्लो ये fifty two thousand five hundred और तेरा रिस्क जो है वो तेरा स्टैंडर्डाइज फॉर्म में हम तुझे बता दे रहे हैं, है ना। पड़ोस के दिया हमने आपके लिए ताज़ा ताज़ा गरम गरम स्टैंडर्डाइज फॉर्म में तेरा रिस्क जो है one two three double nine है, ये हमने रिस्क बताया। यानी कहने का मतलब ये है आप नेगेटिव पॉजिटिव को एलिमिनेट करने के लिए आपने पहले स्क्वायर किया और उसके जरिए आपने वेरिएंस बताया। अब ये जो वेरिएंस स्टैंडर्डाइज फॉर्म में नहीं है, इसको स्टैंडर्डाइज फॉर्म में ले जाने के लिए आप रूट कर दो इसको, क्योंकि पहले स्क्वायर किया था, अब एक सिंगल फिगर को सीधा रूट कर दो, सीधा रूट करोगे आपका स्टैंडर्ड डेविएशन तैयार है। बताओ क्या ये समझ में आया, हाँ या ना? मुझे बताओ क्या ये समझ में आया? अगर आप घर पे बैठ के इसी प्रकार से ये वाला करोगे, इसका देखना रिस्क जीरो आएगा, क्योंकि इसका गैप जो एवरेज भी fifty two thousand five hundred ले रहे हैं, इसका गैप आपका जीरो होगा, गैप स्क्वायर जीरो होगा, एवरेज वेरिएंस जीरो आएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन भी जीरो आएगा। इस मामले में आपका जीरो आएगा। और आपको मैं एक बात बता दूं, जितना इसमें फ्लक्चुएशन होगा उतना ज्यादा रिस्क होगा, गैप्स जितना ज्यादा होगा उतना रिस्क आएगा, उतना ज्यादा रिस्क आएगा आपका। जैसे कि अगर मैं एक आपको एग्जांपल देता हूं, आप घर पे खुद से करना, एग्जांपल देता हूं बेस्ट सिनारियो पे, बेटर, गुड और वर्स्ट। इसमें मैं कैश फ्लो लेता हूँ फिफ्टी वन थाउजेंड और थ्री थाउजेंड फिफ्टी, और जानबूझ के मैं प्रोबेबिलिटी एक बार दो सबका बराबर फाइव पॉइंट फाइव फाइव पॉइंट सबका प्रोबेबिलिटी मैं बराबर रखता हूँ, यानी fifty one thousand plus fifty three thousand plus five one seven five zero plus five three two five zero. Yes, अच्छा फिफ्टी टू फिफ्टी टू फिफ्टी हो रहा है ना, पाँच ढाई सौ हज़ार बढ़ाना है आपको, हज़ार किस में बढ़ाएँ तो फिफ्टी टू, यस ये मैंने कर दिया। Fifty two thousand plus fifty three thousand plus five one seven five zero plus five three two five zero divide by four, fifty two thousand five hundred. आप देख लो सब में प्रोबेबिलिटी लगाओगे ना अगर आप, चलो ये भी बता ही देता हूँ, साथ साथ ही बताता हूँ आपको, होमवर्क नहीं देता हूँ ये। तो आपका एक्सपेक्टेड कैश फ्लो पता है कितना आएगा, 52,500 आएगा। आप देख लो, बट इसमें उसमें फ़र्क है। देखिए यहाँ पर भी हमारा 52,500 आया है एक्सपेक्टेड कैश फ्लो, पर इसमें गैप्स बहुत ज़्यादा है, 70,000 भी हो सकता है ज़्यादा, 25,000 भी हो सकता है कम, तो रिस्क ज़्यादा है। अगर 25,000 हुआ तो बर्बाद हो जाएंगे, 70,000 हुआ तो आबाद हो जाएंगे। गैप्स बहुत ज़्यादा, फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर देखिए गैप्स कम है, सारे क्लोज टू 52,500 है, 52,000, 53,000 में क्लोज टू 52,500 है, ये भी क्लोज है। तो आप ये समझ लीजिए यहाँ पर हमने जो रिस्क निकाला था वो कितना 12399 का रिस्क निकाला था ना, यहाँ पर देखिएगा रिस्क बहुत कम आएगा, 1000 2000 का मैक्सिमम रिस्क आएगा। आप देख लीजिए, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर गैप ज़्यादा नहीं, फ्लक्चुएशन ज़्यादा नहीं है। जैसे इसके लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, विराट कोहली का और वीरेंद्र सहवाग का एग्जाम्पल लेता हूँ मैं। वीरेंद्र सहवाग भी खतरनाक हिटर था, 300-300 भी बनाए हुए उसने टेस्ट मैचेस में, है ना, आपको पता है। अगर आप पहले देखते थे, पहले वीरेंद्र सहवाग का मैचेस वगैरह, वो क्या हिटर था मतलब, लेकिन उसका कोई भरोसा नहीं था। वीरेंद्र सहवाग आपका कभी 200 मार देगा, कभी जीरो में आउट हो जाएगा, कभी 10 बनाएगा, कभी 100 मार देगा, है ना। या फिर अगर हम रोहित शर्मा विराट कोहली की बात करें तो रोहित शर्मा भी यही है, कभी 300 बना देगा वो, कभी 264 बना देगा और कभी 10 में आउट हो जाएगा। बट विराट कोहली का एक कंसिस्टेंसी है, उसमें आप देखना वो यूजुअली क्या करता है, 50, 60, 100, 110, 120, यानी वो एक कंसिस्टेंसी मेंटेन करता है, एक एवरेज मेंटेन करता है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि रिस्क, कोई भी मैच होगा रिस्क किस में ज़्यादा है, हम बोलेंगे रोहित शर्मा में रिस्क ज़्यादा है। रोहित शर्मा क्या पता सेंचुरी मार देगा तो क्या पता जीरो में आउट हो जाएगा, पर विराट कोहली का लगता है कहीं ना कहीं 50-60 तो बना ही देगा, समझ में आया? तो रिस्क किस में कम है, विराट कोहली में, क्योंकि उसमें मार्जिन कम है, गैप कम है। वैसे आप देखो ये कैश फ्लो में रिस्क कम है क्योंकि यहाँ पर मार्जिन कम है, गैप कम है यहाँ पर आपका, तो यहाँ पर रिस्क भी कम आएगा। तो चलिए अभी अगर हम गैप निकालते हैं, गैप्स निकालेंगे, देखिए गैप्स कितना आएगा, 52,500 पकड़ रहे हैं, अगर 52,000 हुआ तो गैप कितने का, माइनस फाइव हंड्रेड। फिर नेक्स्ट वाले में प्लस फाइव हंड्रेड का गैप है, नेक्स्ट वाले में माइनस सेवन फिफ्टी का गैप है, नेक्स्ट वाले में प्लस सेवन फिफ्टी, ये आपका गैप आया। अब माइनस को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, गैप स्क्वायर कर देते हैं। Five hundred into five hundred, five five जे twenty five, twenty five, two lakh fifty thousand होगा मेरे ख्याल से, यस टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा। और ये seven fifty into seven fifty, five six two five double zero, ये आया हमारा। अब इस पर हम क्या करेंगे, प्रोबेबिलिटी लगा देंगे। प्रोबेबिलिटी बराबर की तो मैं सीधे टोटल डिवाइड बाय 4 कर सकता हूँ क्योंकि बराबर की प्रोबेबिलिटी है। Into point two five into point two five अलग अलग करने की जरूरत नहीं है, कर सकते हो, वैसे भी आंसर सेम ही आएगा क्योंकि बराबर प्रोबेबिलिटी में आप एक एक करके प्रोबेबिलिटी लगाओ या फिर टोटल डिवाइड बाय 4 कर दो आप यहाँ पर। तो आप देखिए two lakh fifty thousand plus two lakh fifty thousand plus five six two five double zero plus five six two five double zero divide by four, four zero six two five zero आ रही है।
ये आ रहा है क्या? डिवाइड बाय फोर करेगा कौन? अच्छा कर दिया ना, five five ten, yes, five lakh plus five six to five double zero, yes four zero six to five zero है। ये हमारा क्या हो गया, एवरेज वेरिएंस हो गया, है ना। देयरफॉर एस डी क्या होगा, रूट ओवर फोर जीरो सिक्स टू फाइव जीरो। देखो कितना मैंने बोला हज़ार दो हज़ार, उससे भी कम आया, सिक्स थर्टी सेवन आया। देखिए कितना कम आया। जो पहले वाले केस में आपका कैश फ्लोज था फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, लेकिन रिस्क था ट्वेल्व थाउजेंड थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन का। इस एग्जाम्पल में आप देखिए कैश फ्लो वही है बट रिस्क आपका सिक्स थर्टी सेवन का, क्योंकि यहाँ पर गैप्स कम है। जितना गैप्स कम होगा उतना रिस्क कम होगा आपका। अगर सेम अमाउंट होगा तो रिस्क आपका जीरो होगा। यही हमारा रिस्क जो मैंने आपको निकालना सिखाया। तो मैंने स्टैटिस्टिकल एनालिसिस जो मैंने आपको स्टैटिस्टिकल टेक्निक समझाया, इसमें मैंने प्रोबेबिलिटी, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन आपको मैंने अच्छे से क्लियर करवाया। आप बताइए एकदम अच्छे से क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। आगे हम कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन सीखेंगे। कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन के अंदर हम आगे फर्दर, ये तो बहुत सिंपल है, इसमें तो कुछ है नहीं, दम ही नहीं है। Coefficient of variation, risk adjusted discount rate, certainty equivalent फटाफट होगा। इसमें तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है, कोई भी टेंशन की बात नहीं है। आप मुझे बताइए क्या ये लॉजिकली आपको अब समझ आया कि आपका गैप जो है, है ना, लॉजिकली आपको समझ में आया? Virat is aggressive but consistent but Sehwag sir इस जो होगा देखा जाएगा, हम तो ऐसे ही खेलेंगे। वही Virat fifty two hundred world cup two thousand twenty three most consistent awards to Virat. चलो तो आप ये समझ लीजिए, यहाँ पर समझ में आया ना एकदम बताओ, अब अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया मुझे बताओ। मैंने अपना बेस्ट कोशिश की यहाँ पर, बाकी तो आगे हम पोर्टफोलियो में डिस्कस करेंगे। क्लियर है एकदम अच्छे से बताओ सभी कोई, मुझे बताओ सब कोई अच्छे से क्लियर है? अगर क्लियर है तो हम एक बार एक या दो क्वेश्चन हम देखते हैं हमारे क्वेश्चन बैंक के अंदर, एक या दो क्वेश्चन देखना बनता है हमारा। बताइए जरा, अगर क्लियर है तो हम देखते हैं, बोलो। यस क्लियर है? क्वेश्चन बैंक में आना पसंद करोगे? क्वेश्चन बैंक में आना पसंद करोगे? इलस्ट्रेशन थ्री हम देखते हैं एक बार।
इलस्ट्रेशन थ्री तो इतना ही ईजी है, कुछ पूछा ही नहीं इसमें। आपसे पूछा है पता है क्या, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो बताओ। ये मैं नोट्स में नहीं कराऊंगा, क्वेश्चन में भी करा दूंगा, आप खुद से कॉपी में कर लीजिए, अपने कॉपी में खुद से कर लीजिएगा। देखिए इलस्ट्रेशन थ्री में मैं आज जल्दी छुट्टी दूंगा, पहला एक दो क्लास दो घंटे के करेंगे, अढ़ाई घंटे का नहीं करेंगे, तो अभी ब्रेक नहीं दूंगा मैं, मैं आपको जल्दी छुट्टी दे दूंगा, ठीक है, इसलिए ब्रेक अभी नहीं लेंगे। आगे फर्दर हम जब लंबी क्लास करेंगे कम से कम अढ़ाई घंटे की, तब मैं पंद्रह मिनट का ब्रेक दूंगा। आज की दो घंटे का मेरा टारगेट था, तो दो घंटे की क्लास के हिसाब से भी ब्रेक नहीं मिलेगी। अभी पाँच दस मिनट में मैं छुट्टी छोड़ दूंगा मैं। सृष्टि जी का सवाल मैं समझ नहीं पाया क्या कहना चाहिए, बाकी और डिटेल में पोर्टफोलियो में भी सीख ही जाओगे आप। देखो illustration three, possible net cash flows of projects A and B at the end of first year and the probabilities are given below. Discount rate आपका टेन परसेंट है और बोथ द प्रोजेक्ट्स आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट बता दिया टेन थाउजेंड का लगेगा, दोनों प्रोजेक्ट में इनिशियल इन्वेस्टमेंट बता दिया। आपसे पूछा कि एक्सपेक्टेड एनपीवी बताओ ईच प्रोजेक्ट और बताओ कौन सा प्रोजेक्ट प्रेफरेबल है, स्टेट विच प्रोजेक्ट। सबसे पहली बात तो ये कि आप मुझे ये बताइए, प्रोजेक्ट ए का कैश फ्लोज दिया हुआ है, प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, उससे एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल सकते हैं। एट थाउजेंड का टेन परसेंट एट हंड्रेड होगा, टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट टू थाउजेंड होगा, ट्वेल्व थाउजेंड का फोर्टी परसेंट कितना होगा। हर कैश फ्लो में मैं प्रोबेबिलिटी लगा रहा हूँ, twelve twenty four thirty six forty eight hundred होगा, फोर्टीन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी एट हंड्रेड होगा, सिक्सटीन थाउजेंड का टेन परसेंट सिक्सटीन हंड्रेड। तो आप देखिए sixty eight hundred seventy six eighty six ninety two hundred two hundred twelve आ रहा है, two thousand six thousand eight thousand nine thousand ten thousand four hundred eleven thousand two hundred twelve thousand आ रहा है मेरे ख्याल से, ये ट्वेल्व थाउजेंड आ रहा है, बोलो हाँ या ना, ट्वेल्व थाउजेंड आ रहा है। अब देखिए इधर की भी अगर हम बात करें, ट्वेंटी फोर थाउजेंड में टेन परसेंट प्रोबेबिलिटी लगा दिया, ट्वेंटी फोर हंड्रेड आया। ट्वेंटी थाउजेंड में फिफ्टीन परसेंट का प्रोबेबिलिटी लगाया, कितना आया, थ्री थाउजेंड आया। सिक्सटीन थाउजेंड में फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी लगाया, एट थाउजेंड आया। ट्वेल्व थाउजेंड में फिफ्टीन परसेंट लगाया, कितना आया, एटीन हंड्रेड आया। एट थाउजेंड में टेन परसेंट लगाया, एट हंड्रेड आया हमारा, कितना five thousand four hundred, thirteen thousand four hundred and आपका twenty six hundred, fourteen sixteen thousand आएगा हमारे। हम ये मान के चल रहे हैं यहाँ पर कि एक ही साल का ये प्रोजेक्ट है, वन ईयर प्रोजेक्ट ओनली मान के चल, क्योंकि एक साल का डेटा दिया हुआ है और ये भी नहीं बताया कि कितने साल का प्रोजेक्ट है, तो हम ये मान के चल रहे हैं वन ईयर का प्रोजेक्ट। अब आप मुझे बताइए ट्वेल्व थाउजेंड फर्स्ट ईयर में हमारा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है, है ना, एक ही साल का प्रोजेक्ट है। ट्वेल्व थाउजेंड को आप एक साल बैक प्रेजेंट वैल्यू में खींचोगे, डिस्काउंट रेट टेन परसेंट दिया हुआ है, तो जीरो ईयर का present value of cash inflow क्या होगा? कैश इनफ्लो तो मैंने ट्वेल्व थाउजेंड निकाल लिया, अब ट्वेल्व थाउजेंड का प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा? एक साल बैक कर देंगे टेन परसेंट से, ये आएगा टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन। तो टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन मेरा present value of cash inflow होगा और इनिशियल इन्वेस्टमेंट मेरा टेन थाउजेंड है, तो एनपीवी कितना है? नाइन हंड्रेड नाइन आया। तो यहाँ पर पहले वाले प्रोजेक्ट में मेरा एनपीवी आया नाइन हंड्रेड नाइन का। दूसरे वाले प्रोजेक्ट का अगर मैं एनपीवी बताऊं, मैं बोलूंगा सिक्सटीन थाउजेंड का मेरा फर्स्ट ईयर में कैश फ्लो, एक ही साल का प्रोजेक्ट है, टेन परसेंट अगर डिस्काउंट रेट है तो sixteen thousand divide by one point one zero, यार वन फोर फाइव फोर फाइव, और टेन थाउजेंड मेरा आ, क्या है इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, तो ये क्या आएगा फोर फाइव फोर फाइव आएगा। तो आप देखिए यहाँ पर दोनों में टेन थाउजेंड रुपीज इन्वेस्टमेंट होगा हमारा, ठीक है। एनपीवी इधर नाइन हंड्रेड नाइन है और एनपीवी इधर four four five four five है। तो on the basis of NPV अगर आप बोलोगे, आप बताओ प्रोजेक्ट ए आपको ज़्यादा अच्छा लगा कि प्रोजेक्ट बी? प्रोजेक्ट बी में आप देखिए मार्जिन कई गुना ज़्यादा है, एनपीवी जीरो में भी प्रोजेक्ट एक्सेप्टेड होते हैं, तो हमारा टेन परसेंट तो अचीव हो गई, उसके अलावा एक्स्ट्रा से आपका फोर फाइव फोर फाइव का बेनिफिट दिख रहा है। यहाँ पर भी टेन परसेंट तो अचीव होगा, एक्स्ट्रा से नाइन हंड्रेड नाइन का बेनिफिट दिख रहा है। दोनों प्रोजेक्ट वायबल है, बट दोनों में से अगर एक प्रोजेक्ट चुनना हो, अगर आप बोले सर दोनों प्रोजेक्ट में काम करेंगे, करो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दोनों में से अगर एक प्रोजेक्ट चुनना हो तो हम कौन सा चुनेंगे? हम प्रोजेक्ट बी चुनेंगे। तो ये मैं आप लोग को देता हूँ सेल्फ होमवर्क, खुद से अपनी कॉपी में प्रेजेंट करोगे आप, आईसी के स्टाइल में करने की आवश्यकता नहीं, आप खुद से भी कर सकते हो। देखिए nine zero nine four five four four, एक रुपये का फर्क है, कोई दिक्कत नहीं, इन्होंने निकाल रखा हुआ है। इलस्ट्रेशन फोर भी अगर मैं आपको बोलूँगा, यहाँ पर तो आईसी इन्होंने सोल्यूशन को पूरा कंप्लीट नहीं किया, मैंने देखा था आईसी के अंदर भी। हम आगे कंप्लीट करके उनको बताएंगे, हम एनपीवी बताने के बाद बताएंगे प्रोजेक्ट कौन सा प्रेफरेबल है, हम बताएंगे project B is preferable because NPV higher है ना, प्रोजेक्ट बी इज प्रेफरेबल. और इसके लिए प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स निकाल के भी हम बता देते हैं, कुछ नहीं सिंपल है, वो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, एकदम सिंपल है। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स दोनों का निकाल के आप कंक्लूजन दे सकते हो अगर आप एनपीवी से नहीं देना चाहते तो। और हालांकि प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का तब रोल आता है जब अलग अलग प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट अलग अलग हो, अदरवाइज आप एनपी अगर सेम इनिशियल इन्वेस्टमेंट है तो आप एनपीवी से डिसीजन ले सकते हो। ये सब हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे विद लॉजिक, प्रॉपर लॉजिक के साथ सब कुछ नेक्स्ट क्लास में अच्छे से डिस्कशन होगा, कोई भी चीज़ हम छोड़ेंगे नहीं, ताकि एग्जाम में कैसा भी क्वेश्चन है, नया पुराना कॉमन अनकॉमन, कोई भी नया फ्रेम क्वेश्चन भी हो, आप सभी चीज़ों को संभाल सको। आपका माइंड इतना अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए कि सब कुछ आप संभाल सको यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, इलस्ट्रेशन थ्री होमवर्क है, इलस्ट्रेशन फोर होमवर्क है।
और साथ साथ इलस्ट्रेशन फाइव भी होमवर्क, क्योंकि इलस्ट्रेशन फाइव में वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन पूछा गया है। मैंने आपको एग्जाम्पल से इतने बेहतरीन तरीके से मैंने आप लोगों को करवा दिया ना, अब आप ये नहीं कह सकते कि सर हमसे होगा नहीं। थ्री फोर फाइव आप तीनों, इलस्ट्रेशन वन टू तो आपका रह गई, हमने कर लिया है। थ्री फोर फाइव मैंने एग्जाम्पल में इतना अच्छे से क्लियर कराया है कि मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इलस्ट्रेशन थ्री फोर फाइव आप आराम से संभालोगे। बताओ कर के आओगे या नहीं आओगे? आप बता दीजिए कर के आओगे कि नहीं, आराम से संभालोगे। सो इसी के साथ हम आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं, आज की क्लास को हम यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट हम कल मिलेंगे वापस से सुबह ग्यारह, ठीक है। और मैं आपको एक बात बता दूं, सेवेंथ को क्लास नहीं होगी क्योंकि कुछ हमारे घर पे फंक्शन है जिसके चलते सात तारीख को हमारी क्लास नहीं होगी। कल हमारी क्लास होगी, फिर नेक्स्ट आठ तारीख को, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखिएगा। और जबकि हम सात तारीख को क्लास नहीं रख रहे तो उसको कंपेंसेट करने के लिए हम सैटरडे संडे को भी क्लास रखें। कृष्णा जी आज हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, अभी कॉल्स भी बहुत सारे टीम के मैं डिस्कस कर लूँगा, आज हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। बुक्स भी हम कुछ कुछ चीज़ों को अपडेट कर रहे हैं एएफएम में, उसके बाद हम जल्द डिस्पैच कर देंगे, मतलब माइनर कुछ कुछ एरर उसको ठीक कर रहे हैं, उसके बाद हम जल्द डिस्पैच करवा देंगे, ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, ठीक है। चलो सब कुछ क्लियर है। यस टिंसी जी सॉफ्टवेयर का एक्सेस मिल जाएगा आज सभी को मिल जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं। और मैं आपको एक बात बता दूं, अभी टेम्परेरली चार पाँच दिनों के लिए हम सॉफ्टवेयर का अलग एक्सेस देंगे जिसके थ्रू हम लाइव लेंगे। आगे जाके फिर हम आपको एक नया सॉफ्टवेयर में वापस से एक्सेस देके वहाँ पर स्विच कर देंगे। अभी फिलहाल के लिए लाइव के लिए हम चार पाँच दिनों के लिए टेम्परेरी चला रहे हैं क्योंकि नया सॉफ्टवेयर में जाना है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, आपका एकदम अच्छे से कहीं पर भी किसी चीज़ की परेशानी में आने नहीं। इलस्ट्रेशन थ्री फोर फाइव का सॉफ्ट कॉपी सेंड करें क्योंकि क्वेश्चन देखे आंसर करना है। यस मैं आपको इसका एक्सट्रैक्ट दे दूंगा अभी Telegram में, मैं आपको कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन बैंक का एक्सट्रैक्ट दे दूंगा, ठीक है। बोलो सब कुछ परफेक्ट है सर? मैंने क्लास इलेवन को ली होना चाहिए प्रवीण जी, आपको इलेवन को ली थी, अभी तक एक्सेस नहीं, कुछ पंगा आया होगा। आप मुझे एक बार है ना Telegram कीजिएगा, मैंने मेरे मुझे Telegram कीजिएगा nine eight six four zero four seven zero nine five पे, मैं आज ही सॉर्ट आउट करवा दूँ। ऐसा होना तो नहीं चाहिए था, किस कारण से हुआ मुझे समझ नहीं आया, बट हम देख लेंगे, नहीं मिला तो आज आपको हम दिलवा देंगे। यस गोविंद जी, एफ आर की क्लासेस नहीं मिली है तो आप Telegram कीजिएगा मुझे आज, ठीक है, या टीम को भी कनेक्ट कीजिएगा, मिल जाएगा आपको। शायद गोविंद जी आपने कल ली होगी क्लास तो आज मिल जाएगी, अगर आपने कल ली है क्लास तो एक दिन ट्वेंटी फोर आवर्स में मिल जाएगा। या शुभम जी बैकअप मिलेगा, रिकॉर्डिंग जो लाइव जो बच्चे लाइव नहीं करेंगे उनको रिकॉर्डिंग का तो बैकअप ऑब्वियसली बात है मिलेगा। यस सपना जी इस बारे में हम प्लान कर रहे हैं, हम कुछ कोशिश करेंगे आप लोग के लिए ताकि आप लोग भी लाइव देख सको, कोशिश करेंगे इसमें, ठीक है। चलो तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं।
अच्छा दर्शन जी, अच्छा लाइव के लिए आपने लिया था। हाँ, जिसने पहले लाइव AFM लाइव बैच का अगर किसी ने एनरोलमेंट किया था तो किसी को एक्सेस नहीं। मैं बोला ना अब वो सभी को एक्सेस दे रहे हैं और पहले भी लेके क्या करते लाइव बैच तो हम कल से स्टार्ट करें हमने, है ना। तो अभी हम तो साथ में डिस्कस कर ही रहे। आप लोग की कोई भी क्लास मिस नहीं होगी, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ। और आज तक आपको लाइव का एक्सेस भी मिल जाएगा ताकि कल से हम सॉफ्टवेयर में क्लास कर सकते हैं, ठीक है। तो हम निश्चिंत रहिए, टेंशन फ्री रहिए, एकदम निश्चिंत होकर करिए आप, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और अगर मान लो किसी को कोई दिक्कत है, अभी एक बार वेट करना, अभी मुझे मत बोलना। अगर आपको रात के आठ बजे तक रुक जाओ, रात के आठ बजे तक अगर आपको एक्सेस नहीं मिलता है, nine eight six four zero four seven zero nine four seven zero nine five पे मुझे Telegram कीजिएगा। मैं मेक श्योर करूँगा कि आज रात के अंदर आप कल जो हमारी क्लास हो सॉफ्टवेयर में, वो कल ग्यारह बजे जो हमारी क्लास रहेगी उसमें आपको दिक्कत ना, इस चीज़ का मैं मेक श्योर करूँ, ठीक है। विकी जी आज रात आठ बजे तक रुक जाओ, अभी मैं टीम से किसी को कोई दिक्कत नहीं आने देंगे, ठीक है। चलो तो आज के लिए टाटा बाय बाय एवरीवन, ठीक है। आज के लिए समाप्त करें, हम कल मिलते हैं फिर, ठीक है। एक बार सभी को बाय बाय कह दीजिए। नहीं एमडी जी यूट्यूब में नहीं होगी, आगे क्लास फर्दर सॉफ्टवेयर में होगी। किसी ने क्लासेस नहीं लिया तो वो pratikjagati डॉट कॉम से क्लास ले। यस, कल से क्लास सॉफ्टवेयर में हो गया। दो क्लास मैंने कहा था यूट्यूब में रहेगा। और जो भी पुराने बच्चे हैं, जो हमारे बच्चे हैं जिनका क्लास एक्सपायर वगैरह हो गया, उनको भी हम जो जो अमेंडमेंट्स हुए हैं, है ना, वो जो भी चीज़ें हैं वो उन सब का एक्सेस हम उनको देंगे। वो भी टेंशन फ्री रहिए, आप लोग के साथ कुछ भी गलत, आप इस चीज़ के लिए निश्चिंत रहिए। चलो बाय बाय एवरीवन, ठीक है।